Hello friends, welcome back to gk prince academy. तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे पंचायती राज व्यवस्था को सशक्त करने के उपाय। ठीक है, चौथा चैप्टर होगा, इसके पहले तीन चैप्टर थ्योरी का हो चुका है जो कि Youth Book के बुक से लिया गया है। तो इसमें हम देखने वाले हैं पंचायती राज व्यवस्था को सशक्त करने के उपाय, और इसमें पंचायत सिटीजन चार्टर देखा जाएगा कि क्या है, इससे संबंधित जो इसके सात विषय हैं, टॉपिक हैं, उनको हम एक एक करके डिटेल में जानेंगे। फिर कॉमन सर्विस सेंटर जानेंगे, फिर पंचायत सचिव और इस तरीके से उनके कर्तव्य क्या है, दायित्व क्या है, उनकी भूमिका क्या होती है पंचायत सचिवालय में, सहायक पंचायत सहायक की। तो ये सभी चीज़ें कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, उनको भी इसमें हम देखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। तो पंचायत व्यवस्था को सशक्त करने के उपाय, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट है पंचायत सिटीजन चार्टर। इसके बारे में जानेंगे, देखेंगे कि क्या है, किस तरीके से ये चीज़ें काम करती हैं। तो पंचायत सिटीजन चार्टर एक्ट जो है ये अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में पंचायती राज विभाग ग्रामीण विकास से जुड़ा हुआ एक प्रमुख विभाग है जो कि पंचायती राज विभाग। और इसके अगर हम बात करें तो इस विभाग का मुख्य उद्देश्य क्या है, भारतीय संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुरूप प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था को सुदृढ़ करना है ताकि पंचायतें क्या हो, पूर्ण रूप से जन सहभागिता और पारदर्शिता के साथ ग्रामीण प्रशासन और ग्रामीण विकास की परिकल्पना को क्या कर सकें, साकार कर सकें। ठीक है, तो ये काम जो है ये किसका काम है, ये पंचायती राज विभाग का काम है। अब इसमें अगर हम बात करें तो पंचायत नागरिक चार्टर को जो है जन सामान्य की सुविधा और जानकारी के दृष्टिकोण से सात विषयों में बांटा गया है। कौन कौन से विषय हैं, तो सात विषय ये हैं टोटल। इसमें पहला विषय आता है ग्राम पंचायतों को वित्तीय सहायता। ठीक है, अभी हम इसके बारे में देखेंगे, पूरा डिटेल में जानेंगे इस तरीके से। फिर दूसरा आता है ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम, तीसरा आता है पंचायतों का दायित्व, कार्य में पारदर्शिता, ग्रामीण प्रशासन विकास, चौथा आता है पंचायतों के प्रति जनता का दायित्व, पांचवा आता है विकेंद्रीय कार्यक्रम, छठा आता है ग्राम पंचायतों पर नियंत्रण और सातवां है पंचायत हेल्प लाइन की व्यवस्था। तो सातों जो चीज़ों को हम अभी एक एक करके देखने वाले हैं। ठीक है, अब पहला इसमें दिया गया है ग्राम पंचायतों को वित्तीय सहायता। ठीक है, तो नागरिक पंचायत सिटीजन एक्ट के तहत जो है ग्राम पंचायतों को वित्तीय सहायता, इसमें क्या क्या चीज़ें हुई हैं उनको सभी को देखेंगे और क्या चीज़ें होती हैं। तो पहला इसमें पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों पर पंचायती राज संस्थाओं को अनुदान यानी वित्तीय सहायता फाइनेंशियल 2021 से 2026 के लिए अगर देखा जाए तो पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों पर धनराशि का आवंटन जो हुआ वो सत्तर अनुपात पंद्रह अनुपात पंद्रह के अनुपात में ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत व जिला पंचायतों को दिया जा रहा है। ठीक है, यानी इसमें से अगर सौ रुपये मान लेंगे कि सौ रुपये है तो सौ में सत्तर रुपये ग्राम पंचायतों को, पंद्रह रुपये क्षेत्र पंचायतों को और पंद्रह रुपये जिला पंचायतों को किया जा रहा है। आवंटन इस तरीके से होता है, ये याद रखना। इसके बाद इस धनराशि को पंचायत संस्थाएं, पंचायती राज संस्थाएं प्राथमिकता के आधार पर पेयजल योजना व स्वच्छता सुविधा के संचालन एवं रखरखाव पर व्यय करेंगी। पंद्रहवें वित्त आयोग के सिफारिशों के अनुसार पाँच वर्षों यानी 2021 से 22 से लेकर 2025-26 तक ग्रामीण स्थानीय निकाय पंचायतों को साफ पानी और स्वच्छता के लिए जो एक लाख एक लाख बयालीस हज़ार चौरासी करोड़ रुपए जो है कि सशर्त जो है अनुदान स्वीकृत हुआ है। इसके बाद इसमें अगर हम देखेंगे तो ग्राम सभा की ग्राम सभा की खुली बैठक में सारी चीज़ें करवाई जाती हैं। फिर दूसरा, राज्य वित्त आयोग की संस्तुतियों पर पंचायती राज संस्थाओं को वित्तीय सहायता किस तरीके दिया जाता है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे से दिया जा रहा है। और ये अगर हम बात करें तो दूसरा राज्य वित्त आयोग की संस्तुतियों के अनुरूप सत्रह सत्तर अनुपात दस अनुपात बीस के अनुपात में क्रमशः ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत को आवंटित किया जाता है। और सार्वजनिक लैंप पोस्ट के रखरखाव, विभिन्न योजनाओं के अंतर्गत निर्मित मार्ग अथवा खड़ंजा नाली के रखरखाव की जल निकासी, स्वच्छता कार्यक्रम, प्राथमिक एवं अपर प्राथमिक पाठशाला, पंचायत भवन, एएनएम सेंटर, अन्य सार्वजनिक परिसंपत्तियों के रखरखाव से संबंधित कार्य जो है इसके अंतर्गत किया जाता है, वह भी ग्राम सभा की खुली बैठक में होता है। फिर आता है तीसरा, पंचायत भवनों का निर्माण। यह छठी पंचवर्षीय योजना से ग्राम पंचायतों के कार्यालय एवं उनकी बैठकों के आयोजन हेतु सभा कक्ष एवं ग्राम पंचायत के सचिव के लिए आवास उपलब्ध कराने के उद्देश्य से पंचायत भवनों का निर्माण कराया जा रहा है। पंचायत भवन निर्माण लागत कितना आता है, ढाई लाख रुपए निर्धारित है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है ग्रामीण किसान बाजार एवं पशु हाटों का निर्माण दो हज़ार चार छः दो हज़ार चार से छः तक। ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य उपलब्ध कराने के उद्देश्य से इस योजना के अंतर्गत गाँव में ग्रामीण किसान बाजार एवं पशु हाटों का निर्माण कराया जाता है, ठीक है। फिर आता है ग्रामीण क्षेत्रों में भूमिगत नाली निर्माण दो हज़ार छः सात से हो रहा है। गाँवों गाँव में घरों से निकलने वाले बेकार पानी की उचित निकासी एवं वातावरण स्वच्छता के उद्देश्य से भूमिगत नाली निर्माण की योजना जो है प्रारंभ की जा रही है। तो इस तरीके से पांच काम जो होते हैं ये पंचायत, ग्राम पंचायत वित्तीय सहायता के रूप में इस तरीके से काम किया जाता है। दूसरा आता है ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम, ठीक है। दूसरा पंचायत सिटीजन चार्टर के तहत जो है दूसरा विषय क्या है, ग्रामीण स्वच्छता स्वच्छता कार्यक्रम। इसमें क्या चीज़ें हैं तो ये देखिए केंद्र केंद्र वित्त घोषित जो है ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम होता है। ये संपूर्ण स्वच्छता अभियान वर्ष दो हज़ार दो हज़ार एक से प्रदेश के बारह जनपदों में प्रारंभ किया गया था। बाद में चरणबद्ध रूप से प्रदेश के समस्त जनपदों में कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसमें क्या क्या होता है तो ग्रामीण स्वच्छता के अंतर्गत शत प्रतिशत आच्छादन करना, जनजात एवं आरोग्य शिक्षा के द्वारा स्वच्छता संबंधी आवश्यकताओं की मांग करना, ग्रामीण स्कूलों में छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग शौचालय एवं मूत्रालय की सुविधा उपलब्ध करवाना, कम लागत की शौचालय तकनीक को प्रोत्साहन करना, अस्वच्छ वातावरण एवं दूषित जल से फैलने वाली बीमारियों में कमी लाना आदि कार्य इसके अंतर्गत किए जाते हैं, ठीक है।
दूसरा ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम के अंतर्गत आता है व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण। इसमें संपूर्ण स्वच्छता अभियान के अंतर्गत गाँव में व्यक्तिगत शौचालय का निर्माण कराया जाता है। बीपीएल तथा 10 परसेंट एपीएल परिवारों को व्यक्तिगत शौचालय के निर्माण के लिए पंद्रह सौ रुपये अनुदान दिए जाने की व्यवस्था है। विशेष प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत बुलंद स्तर तक जो है एक हज़ार तक का मॉडल अनुमान है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है स्कूल शौचालय का निर्माण एवं आंगनबाड़ी स्वच्छता। तो इसमें बच्चों के नए विचारों के प्रति अति संवेदनशीलता होने के कारण उन्हें स्वच्छता अपनाने के लिए प्रेरित करने एवं शिक्षित करने हेतु स्कूल शौचालय का निर्माण कराया जाता है। छात्रों एवं छात्रों एवं छात्राओं के लिए अलग अलग इकाइयों का निर्माण होता है। एक स्कूल शौचालय की इकाई लागत बीस हज़ार रुपये निर्धारित है, जिसमें दो हज़ार रुपये क्या है, पंचायत का अंश होता है। प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र पर एक बाल मैत्री शौचालय की इकाई लागत पाँच हज़ार रुपये है, जिसमें पाँच सौ रुपये पंचायत अंश निर्धारित होता है। फिर आता है सामुदायिक शौचालय कॉम्प्लेक्स का निर्माण ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम के तहत। इसमें ग्रामीण महिलाओं की सुरक्षा एवं उनकी सुविधा की दृष्टि को रखते हुए ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम के अंतर्गत गाँव में जो है सामुदायिक शौचालय कॉम्प्लेक्स का निर्माण कराया जाता है। एक सामुदायिक शौचालय कॉम्प्लेक्स की लागत अधिकतम दो लाख रुपए निर्धारित है, जिसमें बीस प्रतिशत जो है पंचायत का अंश होता है। सामुदायिक शौचालय कॉम्प्लेक्स में शौच के साथ साथ नहाने, कपड़ा धोने और जलापूर्ति की सुविधा भी उपलब्ध है। जिन गाँवों में परिवारों के पास व्यक्तिगत शौचालय के निर्माण हेतु स्थान उपलब्ध न हो, हाट बाजार तथा मेलों के स्थलों पर सामुदायिक शौचालय के निर्माण का प्रावधान है, ठीक है। इसमें तीसरा पॉइंट है ग्रामीण स्वच्छता सेवा केंद्र। ये बनाया गया है एक विक्रय केंद्र होता है जहां ग्रामीण स्वच्छता की प्रोन्नति एवं स्वच्छ पेयजल को उपलब्ध कराने की वस्तुएं निर्धारित मानक, उचित गुणवत्ता एवं उचित दामों पर जो है उपलब्ध है। इसके अंतर्गत ग्रामीण स्वच्छता का प्रचार प्रसार करना, सीमेंट, मोज़ेक, सिरेमिक शौचालय सेट उपलब्ध करवाना, शौचालय कक्ष के दरवाजे उपलब्ध करवाना, खाद्य पदार्थ रखने वाली जालीदार अलमारी, जूते चप्पल की बिक्री आदि, पेयजल शुद्ध करने हेतु क्लोरीन की गोली, ब्लीचिंग पाउडर आदि की बिक्री करना, स्वच्छता से संबंधित चीजें, समस्त सामान तथा फिनाइल, नाखून कटर, ढक्कनदार बाल्टी, डंडी वाली लोहा आदि की बिक्री आदि करवाना इस सब ग्रामीण स्वच्छता सेवा केंद्र के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा पॉइंट। अब तीसरा पॉइंट हम देखते हैं <clears throat> ग्रामीण पंचायतों का दायित्व। इसमें कार्य में पारदर्शिता, ग्रामीण प्रशासन एवं विकास क्या क्या चीज़ें होती हैं देखेंगे। तो पहला आता है समय से ग्राम सभा की बैठकें हों, ठीक है। ग्राम पंचायतों का दायित्व क्या है, समय से ग्राम सभा की बैठकें हों। इसमें ग्रामीण जनता को पंचायत के कार्यों की जानकारी मिले तथा धन के व्यय यानी कि धन का खर्च जो होता है, कार्यों एवं लाभार्थियों के चयन में पारदर्शिता हो, खरीफ एवं रबी की बैठकें हों, ये सारे काम किए जाते हैं। दूसरा आता है ग्राम पंचायत की मासिक बैठकें यानी मंथली हो, महीनेवार। इसमें निर्वाचित सदस्यों को पूरी जानकारी मिले ताकि लेखा जोखा नियंत्रित हो सके, ठीक है।
इसके बाद समितियों की मासिक बैठकें हों, यानी कि पंचायत जो अपनी छः समितियां हैं उनके जो है निर्धारित कार्यों के कार्यान्वयन विकेंद्रीकृत रूप से छः समितियों के सहयोग से ये पूर्ण करें, उनकी बैठकें कराएं। फिर आता है ग्राम पंचायत की आय में वृद्धि, तो इसमें स्वशासन की इकाई की परिकल्पना को साकार करने के लिए अधिनियम में निर्धारित कर, फीस व शुल्क की वसूली करें। इस तरीके से ग्राम पंचायत की आय में वृद्धि कराई जाए, ठीक है। फिर कार्यों में पारदर्शिता हो, यानी कि ग्राम पंचायत को प्राप्त धनराशि से कराए गए कार्यों का विवरण सार्वजनिक भवन पर वॉल पेंटिंग के माध्यम से दर्शाया जाए। मास्टर रोल तथा लाभार्थी सूची आदि का प्रकाशन कार्यालय के सूचना पट पर किया जाए। इस तरीके से भी कार्य कराया जाए, ठीक है, जिससे कि लोगों को पता चले कि हमारे ग्राम पंचायत में कौन से कार्य हो चुके हैं या कौन से कार्य हो रहे हैं। तो ये सब सारी जानकारी जो है आपको वॉल पेंटिंग या दीवारों पर पेंटिंग बनाकर उस पर जो है सार्वजनिक भवन पर लिख कर दिखवाया जाए, ठीक है। इसके बाद आता है ग्रामीण स्वच्छता। ग्राम को खुले में शौच मुक्त बनाना और वातावरण स्वच्छता को बनाए रखना कार्य होता है, ये जो है दायित्व है। फिर है सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान पर नियंत्रण। ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी सस्ते गल्ले की दुकानों में अनियमितता की जानकारी होने पर ग्राम पंचायत उप जिलाधिकारी को प्रस्ताव दे ताकि दुकान क्या हो जाए, निलंबित की जा सके, ठीक है। इसके बाद आता है अस्थायी स्तर पर योजना बनाकर स्वीकृत करें, यानी कि जन सहभागिता सुनिश्चित करते हुए ग्राम पंचायत जनहित की योजना बनाएं तथा पचास हजार रुपये तक की लागत की योजना स्वीकृत कर पूर्ण करें। इसके बाद नवा पॉइंट है, तीन माह में एक बार ग्राम पंचायत एवं भूमि प्रबंधक समिति के अभिलेखों का निरीक्षण भी हो। न्यूनतम तीन माह में एक बार जो है अनिवार्यतः ग्राम पंचायत और भूमि प्रबंधक समिति के अभिलेखों का औपचारिक रूप से प्रधान निरीक्षण करें ताकि प्रधान जनमानस को ग्राम समाज की संपत्ति की जानकारी दे सके। तो ये सारे कार्य ग्राम पंचायतों के दायित्व के अंतर्गत आते हैं। अब इसके बाद पंचायतों के प्रति जनता का क्या दायित्व होता है, तो उसको पॉइंट बाय टू पॉइंट देख लेते हैं। तो देखिए, पंचायतों के प्रति जनता का दायित्व होता है बैठकों में सहयोग करें, यानी ग्राम सभा की बैठक में विभिन्न कार्यों और योजनाओं पर सकारात्मक रूप से चर्चा करें और तथा प्राप्त धनराशि से कराए गए कार्यों की अवश्य जानकारी प्राप्त करें, यह जनता का दायित्व होता है। दूसरा दायित्व है विभिन्न योजनाओं में पात्र व्यक्तियों का ही चयन करें, ये आता है बैठकों में दो पॉइंट। इसके बाद आता है कि ग्रामीण स्वच्छता का ध्यान दें, इसमें सभी परिवार शौचालय अवश्य बनवाएं तथा प्रयोग करें। महिलाओं के सम्मान एवं वृद्धों की सुविधा के लिए शौचालय बनवाएं। गांव की गलियों एवं नालियों को साफ रखें तथा कूड़ा करकट इकट्ठा न होने दें। घर के अंदर व बाहर सफाई रखें, शरीर की सफाई रखें। तो ये सभी कार्य आते हैं जो कि जनता का दायित्व है। तीसरा दायित्व है ग्राम पंचायत की संपत्ति की सुरक्षा करें, जिसमें कि वृक्षों की अवैध कटान को रोकें, ग्राम सभा की भूमि पर अवैध कब्जा न करें, सामुदायिक भवनों का रखरखाव ठीक से करें, अधिकाधिक उपयोगी वृक्ष लगाएं। तो ये सभी जनता का दायित्व होता है। इसके अलावा जन सहभागिता बढ़ाएं, इसमें विकास कार्य, निर्माण कार्य के में समुदाय की पूरी भागीदारी हो, श्रमदान की प्रवृत्ति बढ़ाएं, ठीक है। समय समय पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का जो है भी आवेद <clears throat> आयोजन करें। तो इस तरीके से ये जनता का दायित्व होता है।
फिर आता है विकेंद्रीकरण कार्यक्रम, क्या क्या होता है, तो जैसे कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक कर्मी हो, ठीक है, तो स्थानीय स्तर पर प्रतिदिन ग्राम पंचायत कार्यालय में जनता को सुविधा प्रदान करना और कार्यों में अनियमितता पाए जाने पर सीधी जवाबदेही हो, तो इस दो काम के लिए एक कर्मी ग्राम पंचायत में रखा जाए, ठीक है। कार्यों के हस्तांतरण हो, जैसे कि विभिन्न विभाग जैसे कि हैंडपंप, कृषि, ग्राम विकास, पंचायती राज, पशुपालन, युवा कल्याण, पेंशन व छात्रवृत्ति, तो इतने सारे जो विभाग हैं, तो इसमें क्या है कि ग्राम स्तर पर इनमें ग्राम पंचायतों को दिए जाने से इन कार्यों के क्या होगी, जनभागता, जन सहभागिता सुनिश्चित होगी, इसलिए कार्यों का हस्तांतरण भी हो, ठीक है। पर संपत्तियों का हस्तांतरण यानी कि स्थानीय स्तर पर पर संपत्ति जैसे कि सार्वजनिक भवन है, पाठशाला है, हैंडपंप है आदि का आदि का व्यवस्थित रखरखाव होगा इसकी वजह से, ठीक है, जब पर संपत्ति का हस्तांतरण होगा। ग्राम पंचायतों को धनराशि का हस्तांतरण, तो इससे जो होगा जिन विभागों के कार्य जो है ग्राम पंचायतों को दिए गए हैं उनकी धनराशि ग्राम पंचायतों को हस्तांतरित किए जाने से स्थानीय स्तर पर जन सहभागिता से क्या हो, उच्च कोटि कार्य होंगे, ठीक है। समितियों का गठन और अभिलेखों में पारदर्शिता, विकेंद्रीकरण की दृष्टि से केवल प्रधान और सचिव अकेले कार्य न कराकर समितियों के सहयोग से लें, समितियों से सहयोग लें ताकि कार्य में क्या हो, पारदर्शिता हो। जो छह समितियां बनाई जाती हैं ग्राम पंचायत में, उस वो छह समिति जब बन जाए तो उसमें क्या है कि इन समितियों के द्वारा इसकी मदद से ग्राम प्रधान जो है कार्य करवाएं, जिससे क्या होगी, कार्यों में क्या होगी, पारदर्शिता आएगी, ठीक है। प्रति पाँच पृष्ठ के लिए रुपये पाँच तथा अतिरिक्त एक पृष्ठ के लिए एक रुपया ग्राम पंचायत अभिलेखों की नकल हेतु फीस निर्धारित किया गया है। फीस जमा कर प्रार्थना पत्र देने पर तीन दिन के अंदर नकल दिए जाने का प्रावधान किया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ें होंगी। और सातवां पॉइंट है प्रशासनिक समन्वय समितियों का गठन किया जाए, यानी कि जिला स्तर पर जिलाधिकारी, मंडल स्तर पर आयुक्त की अध्यक्षता में प्रशासनिक समन्वय समितियां गठित की गई हैं, जो पंचायती राज विकेंद्रीकरण से जुड़े कार्यों के गहन की समीक्षा करेंगी। तो ये सारे काम जो है होते हैं। इसके बाद छठा पॉइंट आता है पंचायत सिटीजन एक्ट के तहत कि ग्राम पंचायतों पर नियंत्रण, जैसे कि ग्राम पंचायत स्तर पर धन का दुरुपयोग रोकने के लिए प्रधान, उप प्रधान और सदस्यों के विरुद्ध जो है जांच का कानून बना हुआ है, ठीक है। शिकायत शपथ पत्र है, इसके साथ जिला मजिस्ट्रेट को दिया जाएगा, जिसके साथ साक्ष्य भी दिए जा सकते हैं। तीसरा पॉइंट है शिकायत की जांच केवल जिला स्तरीय अधिकारी जिसे जिला मजिस्ट्रेट आदेश देंगे उसी के द्वारा किया जाएगा। चौथा ऑप्शन है ग्राम पंचायत अभिलेखों को पूर्ण करने है चार्टर्ड अकाउंटेंट की अनुबंधित करेगी। पांचवा ऑप्शन है ग्राम पंचायतों का ऑडिट जो है महालेखाकार द्वारा किया जाएगा। छठा है प्रधान के विरुद्ध यदि गंभीर आरोप है तो स्वयं तो ग्राम सभा स्वयं अविश्वास प्रस्ताव द्वारा पद से हटा सकती है। तो इस तरीके से ग्राम पंचायतों पर नियंत्रण भी रखा जाता है। फिर आता है पंचायत हेल्पलाइन की व्यवस्था, किस तरीके से हेल्पलाइन की व्यवस्था है।
देखिए, ग्राम पंचायती पंचायती राज व्यवस्था अधिनियम या संबंधित नियम कार्यक्रमों की जानकारी के लिए पंचायत हेल्पलाइन व्यवस्था लागू की गई है। प्रदेश से जिला स्तर तक के विभागीय अधिकारी प्रत्येक सोमवार को 11 बजे से लेकर दोपहर 1 बजे तक कार्यालय के दूरभाष पर उपलब्ध होने रहेंगे। जिला स्तर पर प्रत्येक जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय के दूरभाष पर पंचायत पदाधिकारी जिला पंचायत राज अधिकारी से अपनी बात कह सकते हैं। प्रदेश के मंडल कार्यालयों का दूरभाष नंबर निम्न प्रकार है, जिन पर हेल्पलाइन व्यवस्था के अंतर्गत बात की जा सकती है और समस्याओं का निराकरण किया जा सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये कुछ दिए गए हैं पॉइंट, मतलब कि कहाँ पर है प्रदेश स्तर पर। तो प्रदेश स्तर पर देखा जाए तो निदेशक पंचायती राज, अपर निदेशक पंचायती राज, संयुक्त निदेशक पंचायत के और उपनिवेशक पंचायत के ये सभी कहाँ पर है, छठा तल जवाहर भवन, जवाहर भवन लखनऊ में बैठते हैं। ठीक है, मंडलीय कार्यालय की बात करेंगे तो मंडलीय उपनिदेशक लखनऊ मंडल और मंडलीय उपनिदेशक फैजाबाद तथा देवीपाटन मंडल, ये चौथा तल जवाहर भवन लखनऊ पुलिस अधीक्षक के कार्यालय के निकट है। और इसके बाद मंडलीय उपनिदेशक कानपुर मंडल त्रिवेणी नगर मीरपुर कैंट कानपुर नगर में स्थित है। मंडलीय उपनिदेशक पंचायत झांसी मंडल, ये जो है झांसी में जिला पंचायत राज अधिकारी झांसी में है। और मंडलीय उपनिदेशक पंचायत प्रयागराज तथा चित्रकूट मंडल, ये जो है Bailey road Prayagraj, pin code number इतना है। इस तरीके से ये कार्यालय स्थित है। ठीक है, तो यहाँ से आप जाकर सुविधा आ, क्या है कि शिकायत जो है हेल्पलाइन ले का व्यवस्था ले सकते हैं। अब फिर आता है पंचायत चार्टर, पंचायत नागरिक चार्टर के लाभ क्या क्या हैं। तो देखिए, पंचायत चार्टर नागरिक के लाभ की अगर हम बात करेंगे तो आ, किसी पंचायत चार्टर किसी देश की आम जनता के लिए मददगार साबित होता है। यह चार्टर के कार्यान्वयन में कुछ लाभ इस प्रकार हैं। ठीक है, नागरिक चार्टर के कार्यान्वयन के कुछ लाभ किस प्रकार हैं। पहला लाभ है इसमें बेहतर सेवा वितरण। ठीक है, पंचायत नागरिक चार्टर जो है इसके साथ जो है बेहतर सेवा वितरण होता है। जनता के प्रति अधिकारियों की जवाबदेही तय होती है। सेवाओं के साथ विशाल जनसंतुष्टि होती है। बढ़ी हुई पारदर्शिता जो आगे चलकर शासन में नागरिकों की भागीदारी को बढ़ावा देती है। साथ ही साथ लोक सेवकों और सार्वजनिक कार्यालयों की बेहतर जवाबदेही होती है। यह नागरिकों के कर्तव्यों पर प्रकाश डालता है। यह भी निर्दिष्ट करता है कि शिकायत के मामले में किससे संपर्क करना है। फिर आता है सी पार्ट, इसमें नागरिक चार्टर बिल 2011। ठीक है, ये क्या है तो पंचायत नागरिक चार्टर में कानूनी समर्थन की कमी थी, इसलिए एक कानूनी ताकत लाने के लिए 2011 में सिटीजन चार्टर बिल लाया गया था। हालांकि बिल पारित नहीं किया जा सका। अब इस विधेयक में क्या था, विधेयक जिसे शिकायत निवारण विधेयक भी कहा जाता है, इसका उद्देश्य था नागरिकों के चार्टर को व्यवहार में लागू करने के लिए कानूनी तंत्र प्रदान करता। विधेयक की मुख्य विशेषताएं कुछ इस प्रकार हैं, देख लेते हैं क्या क्या विशेषताएं थी। इसका उद्देश्य लोगों की लोगों तक वस्तु और सेवाओं की समय पर डिलीवरी सुनिश्चित करना है। प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण को अधिनियम के प्रारंभ होने के छः महीने के भीतर नागरिक चार्टर प्रकाशित करना अनिवार्य था। नागरिक चार्टर को प्रत्येक कार्यालय में डिलीवरी के लिए समय समय पर प्रदान की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं के विस्तार के लिए रखा जाएगा। कोई नागरिक इससे संबंधित कोई भी शिकायत दर्ज करा सकता है, जैसे कि नागरिक चार्टर, एक सार्वजनिक प्राधिकरण का कामकाज, कानून, नीति एवं योजना का उल्लंघन करना। तीस कार्य दिवसों के भीतर शिकायतों का निवारण किया जाना था इसके अंतर्गत, ठीक है, लेकिन ये पास नहीं हो सका। इसके बाद अगला है यूपी की सभी ग्राम पंचायतों में लागू होगा citizen charter act. UP model citizen charter for panchayat. Uttar Pradesh के पंचायती राज विभाग से सभी जिलों को आदेश कर दिया गया है कि वह हर ग्राम पंचायत में सिटीजन चार्टर को लागू कराएं। विभाग ने इसके लिए मॉडल सिटीजन चार्टर भी तैयार करा है, जिसमें कई जन सुविधाओं का उल्लेख है। फिर चार्टर फॉर पंचायत, इसमें क्या है तो गांवों का विकास कराने के साथ ही ग्राम पंचायत जन सुविधाओं के प्रति भी जवाबदेही होंगे। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार सभी अट्ठावन हज़ार एक सौ चौरानवे ग्राम पंचायतों में सिटीजन चार्टर लागू कराने जा रही है और इसमें सब, इसमें संबंधित सुविधा का समयबद्ध निस्तारण हो सकेगा। शासन ने मॉडल सिटीजन चार्टर जारी कर दिया है। ग्राम पंचायतों को इसमें कुछ सुविधाओं का चयन करके पंद्रह अगस्त तक जो है लागू करना होगा, ठीक है। साथ ही साथ फिर अगला पॉइंट आता है कि किस तरह की सुविधाएं इसमें लागू होंगी। तो इसमें बात करें तो सेवा, सेवा का नाम और जमा करने वाले दस्तावेज, सेवा का शुल्क, ठीक है, समय सीमा, किससे करें संपर्क, संबंधित अफसर जैसे जन प्रमाण पत्र, आवेदन आईडी, पंचायत पाँच रुपये अधिकतम एक माह, ठीक है, ग्राम पंचायत सचिव और प्रधान, सहायक विकास अधिकारी, पंचायत या डीपीआरओ। इसके बाद दूसरा आता है मृत्यु प्रमाण पत्र, इसमें आवेदन पत्र, आईडी, मृत्यु के साथ साक्ष्य, पाँच रुपये अधिकतम एक माह, ग्राम पंचायत सचिव व प्रधान सहायक विकास अधिकारी या डीपीआरओ, ठीक है। तीसरा इसमें जो सुविधा होगी वो होगी परिवार रजिस्टर की नकल व पंचायत के साथ अन्य अभिलेख लेना। इसमें आवेदन पत्र, आईडी, परिवार के सदस्यों का विवरण, पहले पाँच पृष्ठ तक पाँच रुपये व प्रति एक प्रति पृष्ठ एक रुपये और तीन दिन ग्राम पंचायत सचिव से विकास सहायक अधिकारी, पंचायत या डीपीआरओ, इसके जो है इस तरीके से सुविधाएं इसमें होंगी, ठीक है। चौथा आता है ग्राम सभा को बुलाने का अनुरोध, इसमें भी आवेदन पत्र, फिर आईडी, फिर निःशुल्क होगा ये तीन दिन के लिए, और तीन दिन में ग्राम पंचायत सचिव व प्रधान, जिसमें सहायक विकास अधिकारी और पंचायत या डीपीआरओ भी आएंगे। पांचवा इसमें आता है मनरेगा जॉब कार्ड जारी करना, आधार कार्ड, फोटो, बैंक खाता संख्या निःशुल्क तीन दिन, फिर वही ग्राम रोजगार सेवक और प्रधान, खंड विकास अधिकारी व कार्यक्रम अधिकारी इसके जो है जवाब देंगे। तो इस तरीके से सुविधाएं होंगी। इसके अलावा पंचायत कर सकती हैं संशोधन, इसमें पंचायतें संशोधन भी कर सकती हैं। शासन ने मॉडल सिटीजन चार्टर में प्रशासनिक विकास, पेयजलापूर्ति, स्वच्छता, साफ सफाई, सामुदायिक संपत्ति, समाज कल्याण, शिक्षा, स्वास्थ्य, कोविड व डिजिटल की करीब उनतालीस सुविधाओं का उल्लेख किया गया है। पंचायतें इनमें से कुछ या फिर कुछ अन्य सुविधाएं दे सकती हैं। इसके अन्य सुविधाएं दे सकती हैं। ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले को भी अब सिटीजन चार्टर का लाभ मिलेगा। गांव में सिटीजन चार्टर के बारे में लोगों को बताया जा रहा है। इसे पंद्रह अगस्त तक लागू बनाकर लागू किया जाएगा। इसके बन जाने के बाद मनरेगा का जॉब कार्ड, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र पंद्रह दिनों में बन जाएगा। तो मनरेगा के तहत काम मांगने पर पंद्रह दिन के अंदर काम भी देना होगा। परिवार रजिस्टर की नकल भी पंद्रह दिन में बनकर मिल जाएगी। तीन दर्जन सेवाओं में कुछ के लिए शुल्क निर्धारित किया गया है। इसके लिए आवेदन किसी भी जन सुविधा केंद्र से किया जा सकेगा। पंचायत सचिवालय में पंचायत सहायक के पास भी आवेदन करने की सुविधा होगी, ठीक है। ये सारी सुविधाएं, तो इसमें सुविधाएं क्या क्या होंगी? ये सुविधाएं निःशुल्क होंगी। कौन कौन सी सुविधाएं निःशुल्क होंगी? तो गांव में पानी की पाइपलाइन में रिसाव अगर हो रहा है, तो उसका काम कराना है तो सरकारी हैंडपम्प की मरम्मत का काम कराना है तो सात दिन में जो है निःशुल्क हो जाएगा। पानी की गुणवत्ता सात, जांच सात दिन में होनी चाहिए निःशुल्क। पशुओं के पेयजल की व्यवस्था पंद्रह दिन में होनी चाहिए। इस तरह नाले के ऊपर बहते पानी, सड़क पर जमा पानी को हटाने का कार्य तीन दिन में। सामुदायिक शौचालय की सफाई मरम्मत, कूड़ा निस्तारण सात दिन में होगा। बाजारों में स्वच्छता, स्कूल, आंगनबाड़ी, शौचालय में सफाई, जलापूर्ति का कार्य सात दिन में होंगे। स्ट्रीट लाइट की मरम्मत तीस दिन में होगी। इन सब के लिए कोई शुल्क नहीं देना होगा, सारे काम निःशुल्क होंगे, ठीक है, फ्री। कब्रिस्तान और शमशान घाट पर कब्जा हटवाने, खेल के मैदान, सार्वजनिक उद्यान के रख रखाव, सुंदरीकरण संबंधी कार्य तीस दिन में हो जाएंगे। सार्वजनिक संपत्तियों से अतिक्रमण हटाने से व्यक्तिगत शौचालय के निर्माण, गलियों की मरम्मत तीस दिन में हो जाएगी। इन कार्यों के लिए आवेदन क्या होंगे, निःशुल्क होंगे, ठीक है। इसके अलावा राशन कार्ड के लिए आवेदन जो किया जाएगा वो पाँच रुपये लगेगा शुल्क। राशन कार्ड बनाने के लिए आवेदन शुल्क जो है पाँच रुपये रखा गया है। राशन कार्ड में नाम जोड़ने, कार्ड निरस्त करने के लिए आवेदन शुल्क निःशुल्क होगा। ये कार्य तीस दिन में हो जाएगा, ठीक है। और इस तरह, इसी तरह जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, परिवार रजिस्टर की नकल बनाने के लिए बीस बीस रुपये शुल्क अदा करना होगा। तो ये चीज़ें थी जो कुछ इंपॉर्टेंट है। अगला हम देखते हैं इसमें पंचायत सचिवालय, ग्राम सचिवालय तथा पंचायत सहायक की क्या है भूमिका होती है, ये चीज़ें हम अगले पॉइंट में देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो पंचायत, ग्राम पंचायत सहायक, पंचायत सहायक gram panchayat में दायित्व व उनकी समस्त कार्यों में क्या भूमिका होती है, तो ये सभी चीज़ों को हम इसमें देखेंगे, ठीक है। तो इसमें पॉइंट टू पॉइंट कुछ चीज़ें दिया गया, जो चीज़ें हम आगे हम देखेंगे विस्तृत रूप से। ग्राम सभा व ग्राम पंचायत की बैठक में पंचायत सहायक की भूमिका, विभागीय कार्य योजना में पंचायत सहायक की भूमिका, जन सुविधा केंद्र यानी सी एस सी संचालन कराने की जिम्मेदारी, ग्राम पंचायत में अन्य आवश्यक जिम्मेदारी, पंचायत सहायकों को होने वाली दिक्कत व निवारण, ये सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आएंगी। तो पहला देखेंगे पंचायत घर या ग्राम सचिवालय क्या होता है। तो वर्तमान समय में प्रदेश की सभी ग्राम पंचायतों में पंचायत घर ग्राम सचिवालय के तौर पर जो है विकसित होंगे। ग्राम पंचायत सचिव, लेखपाल, ग्राम रोजगार सेवक एक ही छत के नीचे बैठकर काम करेंगे। ग्राम पंचायत ग्राम सचिवालय में जन सुविधा केंद्र भी स्थापित होगा होगा जिससे विभिन्न योजनाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन तथा सूचनाओं की फीडिंग के लिए दूर न जाना पड़े। ग्राम पंचायतों के कार्यालय, उनकी बैठकों के आयोजन तथा ग्राम स्तर पर पंचायत सचिव की उपलब्धता सुनिश्चित करने के उद्देश्य से उनके आवास की व्यवस्था को दृष्टिगत रखते हुए पंचायत भवनों का निर्माण कराया जाता है। वर्तमान में एक पंचायत भवन की लागत जो है सत्रह दशमलव चार छः लाख रुपए है। भवन में एक बैठक हॉल, दो कार्यालय कक्ष, कर्मी आवास, बरामदा, शौचालय खंड का निर्माण होता है। निर्माण ग्राम पंचायतें स्वयं करती हैं।
इसके अलावा ग्राम सचिवालय के माध्यम से गाँव के सभी योजनाओं को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। प्रत्येक ग्राम पंचायत या सचिवालय को ऑप्टिकल फाइबर या वाईफाई से जोड़कर गाँव से जुड़ी सभी समस्याओं के समाधान के सभी कार्य ग्राम शौचालय से ही, सचिवालय से ही संपन्न हो सकेंगे। अब तक बयालीस हज़ार ग्राम सचिवालय को इंटरनेट कनेक्शन उपलब्ध करा दिए गए हैं। आने वाले समय में मूल निवास, जाति, आय, जन्म, मृत्यु प्रमाण पत्र भी अगर किसी को लेना है तो वह ग्राम सचिवालय में ही मिलेंगे। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश की अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में कुल चालीस हज़ार दो ग्राम सचिवालय स्थापित कर उनमें आवश्यक उपकरण जैसे कि कंप्यूटर, फर्नीचर आदि व्यवस्था कर लिया है। प्रदेश में ग्राम सचिवालय की अवधारणा को न सिर्फ धरातल पर अमल में लाया जा रहा है, बल्कि चौवन हज़ार आठ सौ छिहत्तर ग्राम पंचायतों के निर्माण को लेकर छप्पन हज़ार तीन सौ सड़सठ पंचायत सहायकों की नियुक्ति भी किया गया है। ठीक है, अब फिर पंचायत सचिव के कर्तव्य क्या क्या होते हैं? तो ग्राम सभा बैठक से पहले पंचायत सचिव के निम्न कर्तव्य होते हैं। सरपंच के परामर्श से ग्राम सभा के एजेंडे को अंतिम रूप देना, यह कर्तव्य होता है। ग्राम सभा की बैठक की सूचना जारी करना, ग्राम सभा बैठकों के वितरण व <clears throat> जो कि तारीख, समय और स्थल का व्यापक विज्ञापन देना, ग्राम सभा की पिछली बैठक के प्रस्तावों पर की गई कार्यवाही की रिपोर्ट तैयार करना, ग्राम सभा की मौजूदा बैठक से पहले एजेंडे की मदों पर जो है नोट्स तैयार करना, ये सभी जो है इसके कार्य होते हैं। ठीक है, इसके कर्तव्य होते हैं पंचायत सचिव के। ठीक है, अब ग्राम सभा बैठकों के दौरान क्या कर्तव्य होते हैं? तो ग्राम सभा बैठकों के दौरान पंचायत सचिव के कर्तव्यों में निम्नलिखित चीज़ें शामिल होती हैं। ग्राम सभा की बैठक में भाग लेने वाले सदस्यों के विवरणों की रिकॉर्डिंग करना, ग्राम सभा की पिछली बैठक के प्रस्ताव पर की गई कार्रवाई की रिपोर्ट पेश करना, एजेंडे को मुताबिक एजेंडे के मुताबिक ग्राम सभा की बैठक का आयोजन सुनिश्चित करना, इसके अलावा ग्राम सभा की बैठकों की कार्रवाई का विवरण दर्ज करने में सरपंच की सहायता करना आदि ये कर्तव्य होते हैं। ठीक है, ग्राम सभा में बैठकों के बाद क्या कर्तव्य होते हैं? तो इनमें शामिल हैं ग्राम पंचायत की बैठकों में ग्राम सभा के प्रस्तावों पर विचार के लिए सरपंच, वार्ड सदस्य के साथ समन्वयन, ग्राम सभा की बैठक पर संबंधित उच्च अधिकारियों की रिपोर्ट भेजना आदि जो है कर्तव्य होते हैं। तो ये हो गए ग्राम पंचायत सचिव। अब देखेंगे हम इसमें पंचायत सहायक। ठीक है, तो पंचायत सहायक जो होता है वो ग्राम प्रधान का एक कार्यवाहक होता है। यह एक सरकारी कर्मचारी होता है जिसे ग्राम पंचायत के कार्यों के सहायक के रूप में नियुक्त किया जाता है। राज्य सरकार द्वारा पंचायत सहायक की नियुक्ति की जाती है, किंतु वर्तमान समय में राज्य सरकार पंचायत सहायकों की भर्ती दो तरह से कर रही है। इसमें पहला अस्थायी है, दूसरा अस्थायी नियुक्ति प्रक्रिया है। तो अस्थायी नियुक्ति जो प्रक्रिया होती है, इस तरह की भर्ती में कर्मचारियों को कुछ समय के लिए अनौपचारिक रूप से रखा जाता है। इसमें कर्मचारी को सिर्फ ग्यारह महीने के लिए नियुक्त किया जाता है, जिसे समय समय पर बढ़ा भी सकते हैं। और स्थायी नियुक्ति जो होती है, इस तरह की नियुक्ति में कर्मचारियों की भर्ती चयन आयोग के द्वारा किया जाता है और इन्हें स्थायी तौर पर जो है नियुक्त किया जाता है। साथ ही समय समय पर इनका ट्रांसफर कर दूसरी ग्राम पंचायतों में भेज दिया जाता है।
ग्राम पंचायत सहायक के कार्य क्या क्या होते हैं? तो गांव के लोगों की समस्याओं को सुनकर या फिर उनका मुआयना करके समस्याएं प्रधान और सचिव तक पहुंचाना इनका मेन कार्य होता है। मनरेगा में कार्य कर रहे व्यक्तियों का लेखा जोखा रखना और उनका कार्य देखना भी इनका कार्य होता है, ठीक है। किसी भी योजना के पात्र व्यक्तियों का लेखा जोखा रखकर लेखा जोखा सरकार को भेजना, ठीक है। किसी ग्रामीण के साथ दुर्घटना हो जाने पर उसे मुआवजा दिलाने में मदद करना, प्रधान द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करना और प्रधान का कच्चा लेखा जोखा जो है रखना। इसके अलावा आप ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक को पंचायत भवन में कंप्यूटर यानी कंप्यूटर ऑपरेटर का भी काम निपटारा देना होगा और ग्राम पंचायत के कार्यों के विवरण को व्यवस्थित रखना आदि कार्य जो होते हैं पंचायत सहायक के होते हैं। इसके अलावा ग्राम प्रधान द्वारा प्रस्तावित कार्यों को ब्लॉक तक पहुंचाना, ग्राम सभा में हुई मीटिंग के रिकॉर्ड को रखना, गांव के लोगों की समस्याओं को सरकार के सामने प्रदर्शित करना, सरकार द्वारा जारी की गई योजनाओं के लिए पात्र व्यक्तियों की जानकारी को सरकार तक पहुंचाना आदि कार्य होते हैं। गांव में हो रहे विकास कार्यों की निगरानी करना तथा उसे सही तरीके से पूर्ण करवाना कार्य होता है। सरकारी योजनाओं के लिए ग्रामीणों का फॉर्म भरने में सहायता करना आदि काम जो होते हैं ये सब पंचायत सहायक के काम होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम देखेंगे कॉमन सर्विस सेंटर की पंचायत भवन में सह स्थापना, कैसे इसकी स्थापना किया जाए पंचायत भवन में, ठीक है। कॉमन सर्विस सेंटर यानी कि इसको हम क्या कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में C S C, C S C इसको कहा जाता है, ठीक है। तो सी एस सी की अगर हम बात करेंगे तो देखिए सी एस सी इकोसिस्टम तो नेशनल लेवल की अगर हम बात करेंगे तो ये आ, कुछ दिया गया है इस तरीके से कि मेटी होता है, सेंट्रल मिनिस्ट्रीज और नेशनल लेवल सर्विस प्रोवाइडर होता है। मेटी में क्या है कि C S C e governance service India limited कार्यरत होता है। इसके अंतर्गत अगर हम देखेंगे तो इसमें आता है फिर मेटी में डिपार्टमेंट स्टेट लेवल में डिपार्टमेंट ऑफ IT के तहत आता है, एसडीए है, स्टेट डिपार्टमेंट है, स्टेट लेवल सर्विस प्रोवाइडर है। डिस्ट्रिक्ट लेवल में डिस्ट्रिक्ट ई गवर्नेंस सोसाइटी है। इसके बाद इस, इसको जो है ग्राम पंचायत लेवल पर आएंगे सीएससी विलेज, तो कॉमन सर्विस सेंटर की स्थापना होती है, ठीक है। अब इसके बारे में हम डिटेल में इधर से देखेंगे एक एक करके, ये यहाँ से देखते हैं सीएससी। सीएससी यानी कॉमन सर्विस सेंटर कार्यक्रम जो है भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्रालय के की एक पहल है। सीएससी भारत में ग्रामीण और शहरी लोगों तक विभिन्न डिजिटल सेवाओं के वितरण के आसान बिंदु के लिए आसान बिंदु पहुंच, पहुंच आसान पहुंच बिंदु है। ग्रामीण ग्रामीण ठीक है, अगर देखा जाए तो आसान पहुंच बिंदु है। ग्रामीण भारत में सीएससी न केवल सेवा वितरण बिंदु है बल्कि ग्रामीण उद्यमिता को बढ़ावा देते हैं। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के तहत केंद्र सरकार ने ग्रामीण नौजवानों को उद्यमी बनाने के सामान्य सेवा सामान्य सेवा के केंद्र योजना शुरुआत किया है। कॉमन सर्विस सेंटर देश के ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में और नागरिकों के लिए बी टू सी सेवाओं के अलावा आवश्यक सार्वजनिक उपयोगी सेवा, सामाजिक कल्याण योजना, स्वास्थ्य देखभाल, वित्तीय शिक्षा, कृषि सेवा वितरण के लिए एक पहुंच बंद है। यह देश की क्षेत्रीय, भौगोलिक, भाषाई, सांस्कृतिक विविधताओं को पूरा करने का एक अखिल भारतीय नेटवर्क है जो इस तरह से एक सामाजिक, वित्तीय और डिजिटल रूप में समावेशी समाज, समाज की सरकार के जनादेश को सक्षम बनाता है।
कॉमन सर्विस सेंटर की बात करेंगे तो एक प्रकार का छोटा साइबर कैफे होता है। यहाँ कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़ी कई सर्विस दी जाती है। इन सर्विस में ऑनलाइन कोर्स, सीएससी बाजार, ई कृषि सेवाएं, कृषि e commerce sale, IRCTC, air bus ticket book कराना, mobile DTH recharging, PAN card बनवाना, पासपोर्ट बनवाना, बैंकिंग सर्विस, जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, NIOS registration, Aadhaar registration और printing, pension service, insurance service, postal service से जुड़े तमाम काम का जो है सीएससी के माध्यम से कर सकते हैं। तो सारे काम इसके तहत किया जाता है। इसके अलावा अन्य सेवाएं में क्या क्या आती हैं, तो अन्य सेवाएं की अगर हम बात करेंगे तो इसमें आता है आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड हुआ, इलेक्शन कार्ड है, मतदाता सूची में नाम जुड़वाना हुआ, पहचान पत्र है, इनकी सुविधा भी दी जा सकती है। इसके अलावा आप mobile app bill payment, instant money transfer, data card recharge, LIC premium, red bus, SBI life, bill cloud जैसी निजी सेवाएं भी उपलब्ध करा सकते हैं। यहाँ बैंकिंग, इंश्योरेंस सर्विस भी दी जा सकती है। सीएससी में प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम और digital literacy programme, vocational vocational व स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग दी जा सकती है। किसानों को सीएससी के माध्यम से मौसम की जानकारी और मिट्टी की जांच जैसी सर्विस भी दी जाएगी। इतना ही नहीं, टेलीमेडिसिन सर्विस भी लोगों को उपलब्ध कराई जा सकती है। कॉमन सर्विस सेंटर खोलने के लिए ज़रूरी बातें, तो जिस gram panchayat में जन सेवा केंद्र खोला जा रहा है वह उस जगह का निवासी होना ज़रूरी है। न्यूनतम शैक्षिक योग्यता मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, कंप्यूटर की बेसिक जानकारी होना चाहिए, अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना चाहिए। कॉमन सर्विस सेंटर को खोलने के लिए आवेदन करने वाले आवेदक की उम्र 18 साल से अधिक होना जो है बेहद ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति की 18 साल कम है तो वो सीएससी सेंटर खोलने के लिए रजिस्टर नहीं, रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकता। सामान्य सेवा केंद्र से कमाई, तो कॉमन सर्विस सेंटर चलाने वाले को हर बैंकिंग ट्रांजैक्शन पर सरकार से ग्यारह रुपये मिलते हैं। रेल, बस, हवाई जहाज़ के टिकट बुक कराने पर दस से बीस रुपये तक का चार्ज लिए जाते हैं। बिलों के भुगतान और सरकारी योजना में रजिस्ट्रेशन के माध्यम से भी सीएससी संचालक की कमाई होती है। C S C two point zero, तो जो पहले चल रहा था कॉमन सर्विस सेंटर योजना, उसके मूल्यांकन के आधार पर भारत सरकार ने डिजिटल इंडिया के तहत 2015 से अगस्त 2015 में C S C two point zero परियोजना शुरुआत किया। इस परियोजना का उद्देश्य विभिन्न नागरिक केंद्रित सेवाएं प्रदान करने के लिए देश भर में ढाई लाख ग्राम पंचायतों को में कम से कम एक सीएससी स्थापित करना है और यह योजना परियोजना CSC e governance service India limited द्वारा क्रियान्वित की जा रही है। यह एक आत्मनिर्भर उद्यमिता मॉडल है जो ग्राम स्तरीय उद्यमितों के उद्यमियों के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है। सामान्य सेवा केंद्र सेवाएं तालिका को दिया गया है कि इसमें कार्य क्या क्या होते हैं, तो अभी जो कार्य बताया वही सभी होते हैं, D T H recharge, mobile bill, C S C, G S T, N D L M, दीक्षा, ठीक है। तो सारे काम जो है इसके तहत किए जाते हैं। इसके अलावा अगर हम देखते हैं इसमें, तो अब अगला पॉइंट इसमें आता है gram panchayat पर जन जन कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन, ठीक है। तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस, पात्रता कौन होगा सार्वजनिक वितरण प्रणाली में, तो भारत का नागरिक होना चाहिए, गरीबी रेखा के नीचे के सभी परिवार पात्र हैं, कोई भी परिवार जिसमें पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु के बीच के कोई सदस्य नहीं है, जिनके पास कोई अस्थायी नौकरी नहीं है और वह केवल वह केवल अनियत श्रम में संलग्न है। तो ये सभी लोग जो है पात्र हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के लिए, ठीक है। इसमें अगर बात करें तो लाभ क्या होगा, तो प्रत्येक महीने 35 किलोग्राम चावल मिलेगा या गेहूं मिलेगा, जबकि गरीबी रेखा से ऊपर का परिवार मासिक के आधार पर 15 किलोग्राम खाद्यान्न हेतु पात्र हैं। प्रवासी कामगारों को यहाँ जहाँ वह भी काम कर रहे हैं, जहाँ भी वह काम कर रहे हैं, खाद्यान्न प्राप्त करने में सक्षम बनाने के लिए one nation one ration card को लागू किया जा रहा है। One nation one ration card जब लागू हो जाएगा तो आप कहीं भी किसी भी जगह से आप अपने राशन कार्ड से क्या है अनाजों को जो है ले सकते हैं, ठीक है। तो इसका यह लाभ है। दूसरा आता है समेकित बाल विकास योजना यानी कि आईसीडीएस। शुरुआत हुई थी 1975 में। आईसीडीएस जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा कार्यान्वित है और इसे 1975 में लॉन्च किया गया था। इसके तहत कौन कौन सी योजनाएं हैं आईसीडीएस के तहत, तो पहला आंगनबाड़ी सेवा योजना। इसे बचपन की देखभाल और विकास के लिए एक अनूठा कार्यक्रम है। इस योजना के लाभार्थी जीरो से छः आयु के वर्ग के बच्चे हैं। गर्भवती महिलाएं, स्तनपान कराने वाली माताएं आती हैं। ये छह सेवाओं का एक पैकेज प्रदान करता है जिसमें पूरक पोषण, स्कूल पूर्व अनौपचारिक शिक्षा, पोषण, स्वास्थ्य शिक्षा, टीकाकरण, स्वास्थ्य जांच, रेफरल सेवाएं आदि शामिल हैं। पूरक पोषण में take home ration, take home ration, गर्म पका हुआ भोजन और सुबह का नाश्ता शामिल है। निर्धन परिवारों के लिए इसका विशेष महत्व क्योंकि यह बच्चों के पोषण संबंधी परिणाम को प्रभावित करता है। दूसरा इसी के अंतर्गत आता है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना P M M V Y के तहत सभी पात्र लाभार्थियों को तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं और शेष एक हज़ार रुपये की राशि जननी सुरक्षा योजना के अंतर्गत मातृत्व लाभ की शर्तों के अनुरूप संस्थागत प्रसूति करवाने के बाद दी जाती है। इस प्रकार औसतन एक महिला को छः हज़ार रुपये प्राप्त होते हैं, ठीक है। अगली योजना आती है राष्ट्रीय क्रच यानी शिशु ग्राह योजना। इसके तहत कामकाजी महिलाओं के छः बच्चों यानी छः माह से छः वर्ष के आयु के वर्ग के दिन भर देखभाल की सुविधा प्रदान करना होता है। शिशुगृह एक महीने में छब्बीस दिन और प्रतिदिन साढ़े सात घंटे के लिए खुला रहता है। इसमें बच्चों को पूरक पोषण, प्रारंभिक चाइल्ड केयर शिक्षा, स्वास्थ्य और सोने की सुविधा प्रदान किया जाता है, ठीक है। इसके बाद फिर इसके अंतर्गत आता है नई योजना पोषण अभियान। इसका उद्देश्य है छोटे बच्चों में कुपोषण, एनीमिया कम करके, एनीमिया को कम करके किशोर लड़कियों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं पर ध्यान केंद्रित करके स्टंटिंग, अल्पपोषण, एनीमिया की रोकथाम के साथ जन्म के समय वजन, जन्म के समय कम वजन वाले बच्चों में स्तर में सुधार करना होता है। आईसीडीएस के उद्देश्य क्या क्या रहे थे, तो जीरो से छः वर्ष आयु के वर्ग के बच्चों में के पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना, बच्चे के उचित मनोवैज्ञानिक, शारीरिक और सामाजिक विकास में की नींव रखना, मृत्यु दर, रुग्णता, कुपोषण और स्कूल छोड़ने की घटनाओं को कम करना, बाल विकास को बढ़ावा देने हेतु विभिन्न विभागों के बीच नीति कार्यान्वयन का प्रभावी समन्वय स्थापित करना आदि।
ठीक है, फिर इसके बाद आता है पोषण अभियान कार्यक्रम। पोषण अभियान देश के नाटे, देश में नाटेपन, अल्प पोषण, खून की कमी यानी एनीमिया तथा जन्म के वक्त कम वजन वाले शिशुओं की संख्या में कमी लाने के लिए विभिन्न मंत्रालय और विभाग विगत वर्षों से सक्रिय हैं। पोषण अभियान टेक्नोलॉजी की मदद से जन जन के बेहतर आहार एवं व्यवहार में सकारात्मक बदलाव लाएगा। पोषण अभियान किन के लिए है? तो गर्भवती महिलाओं के लिए है, धात्री महिला एवं नवजात शिशुओं के लिए है, किशोरी एवं बच्चों के लिए होता है, ठीक है। फिर आता है पंचायत प्रतिनिधि की क्या भूमिका होती है? तो पंचायत प्रतिनिधि एक जनप्रतिनिधि के नाते निम्न लाभार्थियों को सही पोषण और सकारात्मक व्यवहार को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करता है, ठीक है। गर्भवती महिलाओं की अगर हम बात करेंगे तो रोजाना आयरन, विटामिन युक्त तरह तरह के पोषक आहार लें, पौष्टिक कृत दूध एवं तेल आयोडीन युक्त नमक खाएं। आई I F A के एक लाल गोली रोजाना चौथे महीने से 180 दिन तक लें। कैल्शियम की निर्धारित खुराक लें। प्रसव से पहले कम से कम चार ए एन सी जांच और ए एन एम दीदी या डॉक्टर के से जरूर करवाएं। नज़दीकी अस्पताल या चिकित्सा केंद्र पर ही अपना प्रसव करवाएं। खाना खाने से पहले साबुन से हाथ जरूर धोएं। शौच के बाद साबुन से हाथ अवश्य धोएं। हमेशा शौचालय का इस्तेमाल करें, ठीक है। इसके अलावा धात्री जो महिलाएं होती हैं वह क्या क्या करने उनका क्या कार्य होता है? तो रोजाना आयरन और विटामिन युक्त तरह तरह के पोषक आहार लें, पौष्टिक दूध, तेल, आयोडीन युक्त नमक खाएं। प्रसव से लेकर छः महीने तक यानी एक सौ अस्सी दिन तक रोजाना I F A की एक लाल गोली लें, कैल्शियम निर्धारित खुराक लें और नवजात तो शिशु को जन्म के एक घंटे के अंदर स्तनपान शुरू कराएं तथा शिशु को अपना पहला पीला गाढ़ा दूध पिलाएं। माँ का पहला पीला गाढ़ा दूध जो होता है बच्चे का पहला टीका होता है, ठीक है। शिशु को शुरुआती छः छः महीने सिर्फ अपना दूध ही पिलाएं और ऊपर से कुछ न दें। फिर इसके बाद आता है बच्चे बच्चे के बारे में तो छः महीने पूरे होने पर माँ के दूध के साथ ऊपरी आहार शुरू करें। रोजाना आयरन और विटामिन युक्त तरह तरह के पोषक आहार दें। पौष्टिक दूध, तेल, आयोडीन युक्त नमक खाएं। I F M vitamin A की निर्धारित खुराक दिलवाएं। पेट के कीड़ों से बचने के लिए 12 से 24 महीने के बच्चे को अल्बेंडाजोल की आधी गोली तथा 24 से उनसठ महीने के बच्चे के लिए एक गोली, चौबीस से उनसठ महीने के बच्चे के लिए यानी दो साल के ऊपर से बच्चे के लिए एक गोली साल में दो बार आंगनबाड़ी केंद्र पर दिलवाएं। आंगनबाड़ी केंद्र पर नियमित रूप से लेकर जाएं और उसका वजन अवश्य करवाएं। बौद्धिक विकास के लिए पौष्टिक आहार उसकी उम्र के अनुसार आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आशा, एएनएम और डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा के अनुसार दें, ठीक है। पाँच साल की उम्र तक सूची के अनुसार सभी टीके नियमित रूप से जरूर करवाएं। किशोरियां हैं तो किशोरियों को जो है आज रोजाना आयरन, विटामिन युक्त तरह तरह के पौष्टिक आहार जरूर खिलाएं, जिससे माहवारी के दौरान रक्तस्राव में होने वाली आयरन की कमी को पूरी करके उसका संपूर्ण विकास हो। पौष्टिक दूध, तेल, आयोडीन नमक, आईएफए की एक गोली, एक नीली गोली हफ्ते में एक बार लें। व्यक्तिगत साफ सफाई, माहवारी स्वच्छता का ध्यान रखें। पेट के कीड़ों से बचने के लिए एल्बेंडाजोल की एक गोली साल में दो बार दें, ठीक है। फिर आते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता। इसमें देखभालकर्ता को समुचित पोषण संबंधी परामर्श नियमित रूप से देती रहें। बच्चों का नियमित पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करें। बच्चों के शारीरिक और बौद्धिक विकास की निगरानी करें। गर्भवती महिला और नवजात शिशुओं की निगरानी के लिए नियमित गर्भ गृह भ्रमण करें, ठीक है।
इसके अलावा बच्चों का नियमित रूप से वजन करें, ठीक है, ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के कार्य है। एमसीपी कार्ड में दर्ज करें, लाल घेरे में होते ही निकटतम स्वास्थ्य केंद्र पर रेफर करें। फिर आते हैं आशा कार्यकर्ता, इनका का क्या कार्य है? तो गर्भवती महिला को संस्थान में प्रसव कराने के लिए प्रोत्साहित करें और एएनसी जांच सुनिश्चित करें। नवजात शिशु की देखभाल धात्री महिला की निगरानी हेतु छः से नौ बार गृह भ्रमण करें, ठीक है। इसके अलावा अति कुपोषित बच्चों, कम वजन के बच्चों की निगरानी हेतु छः महीने हर महीने गृह भ्रमण करें। बच्चों को नियमित और पूर्ण टीकाकरण सुनिश्चित करें। अगला पॉइंट है पंचायत स्तर पर क्रियान्वित होते कुछ जन कल्याणकारी प्रमुख योजनाएं देखना है, तो इसमें देखते हैं। पहला है प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण वाली जो है, इसकी शुरुआत 20 नवंबर 2016 को किया गया था और इसका पुनर्गठन एवं परिवर्तित नाम किया गया 1 अप्रैल 2016 से, ठीक है। इसको इंदिरा आवास योजना जो 1985 में शुरुआत किया गया था, उसी को पुनर्गठन करके इसका नया नाम प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया था। योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना के लक्ष्य है वर्ष 2022 तक सभी को घर उपलब्ध कराना, ठीक है। दूसरी योजना है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो शुरुआत हुआ है 25 दिसंबर 2000 को। उद्देश्य क्या था? तो 2001 की जनगणना के आधार पर मैदानी क्षेत्रों में 500 या अथवा इससे अधिक जनसंख्या व नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में 250 तक की आबादी वाले गांवों को पक्की सड़क से जोड़ना। फिर आता है प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, 2009 और 2010 में स्टार्ट किया गया था। उद्देश्य क्या था? तो भारत सरकार के द्वारा 2011 की जनगणना के आधार पर 50% से अधिक अनुसूचित जात की आबादी वाले ऐसे ग्रामों का चयन किया जाता है जिनकी आबादी 500 या उससे अधिक है, उनका एकीकृत करके विकास सुनिश्चित करना होता है। यह योजना शत प्रतिशत केंद्र के द्वारा वित्त पोषित है, ठीक है। फिर आता है राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना। इसमें क्या है? तो इसका प्रारंभ अगले पाँच वर्षों में देश के सभी गांव और वास स्थलों का विद्युतीकरण करने, सभी आवासों को विद्युत उपलब्ध कराने, निर्धनता रेखा से नीचे के परिवारों को निःशुल्क विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराने के लक्ष्य के साथ प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 4 अप्रैल 2005 को शुरुआत किया था इस योजना का। इसके बाद आता है हरियाली परियोजना। योजना का शुभारंभ हुआ था 27 जनवरी 2003 को, ठीक है। इसका उद्देश्य था जल संरक्षण के अतिरिक्त योजना परियोजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को वृक्षारोपण के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। विशेष बिंदुओं की बात करें तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन इस परियोजना को देश की 2.32 लाख पंचायतों के जरिए चलाया जाएगा। 100 वृक्ष लगाने वाले व्यक्ति को वन रक्षक के रूप में नियुक्त करके उसे पंचायत के माध्यम से 100 रुपये प्रतिमाह का पारितोषिक भी पारितोषिक भी प्रदान किया जाएगा। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम, इस योजना का प्रारंभ जो हुआ था वर्ष 1999 में 1 अप्रैल 2009 को नाम परिवर्तित करके राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम कर दिया गया और जबकि 10 नवंबर 2017 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस कार्यक्रम को जारी रखने एवं उनकी इसकी पुनर्संरचना के लिए मंजूरी प्रदान की। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसके अंतर्गत ग्रामीण जनसंख्या को गुणवत्तापूर्ण एवं स्वच्छ जल आपूर्ति उपलब्ध एवं सुनिश्चित कराना इसका मेन उद्देश्य है। अगस्त 2019 में जल जीवन मिशन शुरुआत किया गया, इंपॉर्टेंट है। इसके माध्यम से 2024 तक कुल उन्नीस दशमलव तीन पाँच करोड़ ग्रामीण परिवारों तक स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराना इसका मेन उद्देश्य है, ठीक है।
फिर आता है सांसद आदर्श ग्राम योजना। ये जो है ग्रामीण विकास मंत्रालय का योजना है। प्रारंभ हुआ था 11 अक्टूबर 2014 को और 11 अक्टूबर को जयप्रकाश नारायण की जयंती होती है। प्रमुख प्रावधान क्या है तो संसद सदस्य द्वारा गांव को गोद लेना। दूसरा है वर्ष 2019 तक तीन और वर्ष 2024 तक कुल आठ गांवों को सामाजिक आर्थिक विकास करना इसमें मेन उद्देश्य रहा था, ठीक है। चलिए इसके इसके बाद नेक्स्ट योजना देखते हैं तो ग्रामीण महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, जिसको हम कहते हैं मनरेगा। योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो ये 2005 के तहत जो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम आया 2005 के तहत लागू किया गया। प्रथम चरण 2 फरवरी 2006 को लागू हुआ 22 जनपदों में। फिर दूसरा चरण 15 मई 2007 को 17 जनपदों में। फिर तीसरा चरण 1 अप्रैल 2008 को सभी जनपदों में। फिर 2 अक्टूबर 2009 को नरेगा का नया नाम हो गया मनरेगा, ठीक है। उद्देश्य क्या है? तो एक वित्त वर्ष में कम से कम 100 दिनों का गारंटी रोजगार उपलब्ध कराना इसका मेन उद्देश्य है, जबकि सूखाग्रस्त क्षेत्र या जनजातीय इलाकों में डेढ़ सौ दिनों का रोजगार उपलब्ध कराना इसका मेन काम है। विशेष बिंदुओं में देखेंगे तो योजना के अंतर्गत केंद्र और राज्य का जो अंश है क्रमशः पचहत्तर अनुपात पच्चीस का होता है। रोजगार का कानूनी अधिकार हो, ये पहली बार दिया गया, पहली बार, ठीक है। मनरेगा लाभार्थियों में से एक तिहाई महिलाओं का होना भी अनिवार्य है। फिर आता है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। इस योजना का प्रारंभ 25 सितंबर 2001 को प्रारंभ किया गया। नोडल मंत्रालय ग्रामीण विकास मंत्रालय रहा था। योजनाओं का मिश्रण की बात करेंगे तो यह कार्यक्रम पहले से जा, जारी रोजगार आश्वासन योजना, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना को मिलाकर बनाया गया था। योजना के उद्देश्य की बात करेंगे तो ग्रामीण क्षेत्रों में खाद्य सुरक्षा के साथ साथ दिहाड़ी रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए स्थायी सामुदायिक परिसंपत्तियों का निर्माण करना इसका उद्देश्य है। प्रमुख बिंदुओं में देखेंगे तो योजना के खर्च की जाने वाली धनराशि केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा पचहत्तर अनुपात पच्चीस के अनुपात में वहन किया जाता है। इस योजना के अधीन काम में लगे मजदूरों को दिहाड़ी के रूप में न्यूनतम पाँच किलोग्राम अनाज और कम से कम पच्चीस परसेंट मजदूरी नकद की जाती है। ठीक है। फिर आता है काम के बदले अनाज योजना। इस योजना का प्रारंभ नवंबर 2004 में हुआ। उद्देश्य था इसका इस कार्यक्रम में सर्वाधिक पिछड़े डेढ़ से जिलों में संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना के अंतर्गत उपलब्ध संसाधनों के अलावा अतिरिक्त संसाधन प्रदान करना इसका उद्देश्य रहा था। प्रमुख बिंदुओं में देखेंगे तो ग्रामीण विकास मंत्रालय राज्य सरकारों के परामर्श से योजना आयोग द्वारा देश के चुने हुए डेढ़ सौ सर्वाधिक पिछड़े जिलों में इसको प्रारंभ किया गया था। फिर आती है प्रधानमंत्री जनधन योजना। ये शुरुआत हुआ था अट्ठाईस अगस्त 2014 को, ठीक है। ये किस लिए शुरुआत किया गया था? तो बैंकिंग सेवाओं की पहुंच से दूर साढ़े सात करोड़ परिवारों को जीरो बैलेंस पर खा, बैंक खातों की उपलब्ध सेवा उपलब्ध कराना, ठीक है। इसके कुछ स्तंभ बनाए गए थे, छह स्तंभ। तो उसको देखें तो पहला था सभी को बैंकिंग सेवा उपलब्ध कराना, ऋण गारंटी कोष बनाना, वित्तीय साक्षरता कार्यक्रम, असंगठित क्षेत्र में कामगारों के लिए पेंशन योजना, पाँच हजार रुपये तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा और सूक्ष्म बीमा, ये छह स्तंभ जो है इसके बनाए गए थे। विशेष बिंदुओं में देखेंगे तो प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत खाता, बैंक खाता खोलने वा, वालों को जो है स्वदेशी रुपए डेबिट कार्ड के साथ एक लाख रुपए की दुर्घटना बीमा सुरक्षा जो है उपलब्ध कराई जा रही है। अगस्त 2018 के बाद खोले गए खातों के लिए रुपए कार्ड पर मुफ्त दुर्घटना कवर को एक लाख से दो लाख कर दिया गया। इसके बाद अगली योजना आती है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें तो इसका योजना का प्रारंभ हुआ था 2004 में। उद्देश्य क्या था? तो कम साक्षरता दर वाले ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कियों के लिए प्राथमिक स्तर की जो है शिक्षा व्यवस्था करना। फिर आती है किसान क्रेडिट कार्ड योजना। किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ अट्ठानवे अगस्त में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में। और इसमें क्या था इसका उद्देश्य? तो वाणिज्यिक बैंक है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है, सहकारी बैंक है, इसके द्वारा प्रदान किए गए ऋण को सुसाध्य बनाने के लिए इसका इसके उद्देश्य से किया गया था, ठीक है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना जिसको हम केसीसी कहते हैं, इसके अंतर्गत पाँच हज़ार अथवा अधिक से उत्पादन ऋण के लिए पात्र किसान के लाभ इसके हकदार हैं और किसान क्रेडिट कार्ड जो है किसानों की भूमि के आधार पर जो है दिया जाता है। किसान क्रेडिट कार्ड का उपयोग जो है खेती के लिए बीज, उर्वरक, कीटनाशक आदि की जरूरतों की वस्तुओं के लिए करते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड वार्षिक समीक्षा की शर्त पर तीन वर्ष के लिए वैध होता है। फिर आता है सर्व शिक्षा अभियान योजना का प्रारंभ हुआ वर्ष 2001 में। योजना का उद्देश्य क्या था? तो 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना इसका मेन उद्देश्य रहा था, ठीक है। चलिए, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान, इसके अगर हम बात करेंगे तो ये पीएम जैसे पीएम जी दिशा जिसको कहते हैं, इसका प्रारंभ हुआ था 8 फरवरी 2017 को। उद्देश्य क्या था? तो देश के ग्रामीण क्षेत्रों में परिवारों में डिजिटल जागरूकता व शिक्षा को बढ़ावा देना इसका मेन उद्देश्य था। इस अभियान के माध्यम से इकतीस मार्च 2019 तक छः करोड़ ग्रामीण लोगों को डिजिटल रूप से साक्षर बनाना था। योग्यता इसमें क्या क्या है? तो ग्रामीण, प्रत्येक ग्रामीण परिवार से डिजिटल रूप से निरक्षर व्यक्ति, अठारह से चालीस वर्ष के लोग और पाठ्यक्रम की अवधि जो होती है वो बीस घंटे होती है, ठीक है। अब पंचायतों में ई गवर्नेंस की स्थापना के इस तरीके से देखेंगे कि ई गवर्नेंस, तो ई गवर्नमेंट और ई गवर्नेंस में क्या अंतर है, इसको इसको हम देखते हैं सबसे पहले, ठीक है। देखिए, अगर हम देखें ई गवर्नेंस और ई गवर्नमेंट, ठीक है, ई गवर्नेंस और ई गवर्नमेंट यानी ई सरकार, तो इसका तुलना जो होगा वो अर्थ, अर्थ क्या होता है? तो ई गवर्नेंट, ई गवर्नमेंट यानी सरकार, सरकारी कार्य, जागरूक नागरिक और वितरित सेवाओं का समर्थन करने के उद्देश्य से आईसीटी के आवेदन को ई सरकार या ई गवर्नमेंट कहा जाता है। जबकि ई गवर्नेंस की बात करेंगे तो ई शासन के माध्यम, ई शासन से तात्पर्य प्रभावी तरीके से जनता को दी जाने वाली सूचना और सेवाओं की श्रेणी और गुणवत्ता को जो है बढ़ाने में आईसीटी के उपयोग से होता है। तो ये होता है ई गवर्नमेंट और ई गवर्नेंस का मतलब, ठीक है। ये क्या है? तो ई गवर्नमेंट जो है एक प्रणाली है और ई गवर्नेंस एक कार्य क्षमता है। संचार प्रोटोकॉल की बात करेंगे तो एक तरह से संचार प्रोटोकॉल होता है ई गवर्नमेंट और दो तरह से संचार प्रोटोकॉल ई गवर्नेंस होता है। इसके बाद नेक्स्ट इसमें पॉइंट देखते हैं, तो ई गवर्नेंस का पूर्ण रूप क्या है? तो इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस होता है, ठीक है। इसका पूर्ण रूप क्या है? इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस होता है। हिंदी में इसको ई शासन कहते हैं। ई गवर्नेंस क्या है? तो इस शब्द में ई शब्द जो लिखा है उसको इलेक्ट्रॉनिक सूचना संचार प्रौद्योगिकी या फिर गवर्नेंस शब्द का अर्थ शासन से है, ठीक है।
अर्थात ई गवर्नेंस शब्द से तात्पर्य किसी देश के ऐसे शासन से है जहां सरकार अपने कार्यों को करने के लिए सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी या तकनीक का जो है उपयोग करती है, ठीक है। इसके बाद ई शासन यानी कि ई गवर्नेंस वही चीज़ें, तो ई गवर्नेंस या ई व्यापार का एक रूप है जो उन प्रक्रियाओं और संरचनाओं का उल्लेख करता है जिससे आम जनता को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सेवाएं दी जा सकें। सरकार की उत्पादकता, कुशलता और सेवाओं को प्रदान करने के लिए सूचना तकनीकी का प्रयोग ही ई शासन होता है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है ई शासन के द्वारा नागरिकों को, नागरिकों का सीधा सरकार से सीधा संपर्क हो जाता है और नागरिक की पहुंच सरकार तक सीधे बनी रहती है, जिससे, जिसके द्वारा लोगों को जो है बेहतर सूचनाएं और सुविधाएं प्राप्त होती है। इस शासन का आंतरिक उद्देश्य प्रशासनिक गतिविधियों को त्वरित, प्रभावी, पारदर्शी और कुशल बनाना है, जबकि इसका बाह्य उद्देश्य लोगों की आवश्यकताओं और अपेक्षाओं को पूर्ण करना। इसके द्वारा नागरिकों को शासन के साथ जोड़ा जाता है और इन्हें शक्तिशाली भी बनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद ई गवर्नेंस को लागू करने के जो है मॉडल हो सी सिक्स सी मॉडल के तौर पर है। उसमें पहला सी आता है कंटेंट, जिसको कहते हैं। अब ई गवर्नेंस को लागू करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक रूप से निर्मित सूचनाएं होनी चाहिए। फिर आता है कॉम्पिटेंस, ठीक है। कॉम्पिटेंस की बात करेंगे तो व्यवहारिक बनाने के लिए प्रशिक्षित तो व्यावसायिक प्रशिक्षकों की आवश्यकता है इसमें। फिर आता है इसमें तीसरा सी आता है कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी, ठीक है। देश के समूचे भाग को ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ना पड़ेगा जिससे कि इंटरनेट की उपलब्धता सभी जगह हो सके, ठीक है। फिर आता है साइबर मेथड, अगला सी, ठीक है। साइबर मेथड यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स कारोबार को बेहतर प्रदान करने के लिए जो है इसकी साइबर की विधि की होना भी आवश्यकता है। इसके बाद आता है सिटीजन इंटरफेस, ठीक है, यानी कि साइबर तकनीक और आम लोगों के समझ के योग्य होना चाहिए और इस तकनीक को बेहतर बनाकर आम लोगों को सुलभ किया जा सकता है, इसी से वह प्रभावी प्रयोग कर रहे हैं। फिर आता है छठवां सी कैपिटल, ठीक है। तो इस तरीके से सिक्स सी पर जो है आधारित है ई गवर्नेंस का स्तंभ, ठीक है। ई गवर्नेंस को लागू करने वाले सिक्स सी मॉडल इस तरीके से बनाया गया है। अब ई गवर्नेंस मॉडल की बात करेंगे तो सामान्य सूचना मॉडल क्या है, तो यह ई शासन का पहला चरण है जिसके द्वारा परंपरागत सरकार का रूपांतरण ई शासन के रूप में हुआ है। इसके द्वारा सरकार ने अपनी सूचनाओं को इलेक्ट्रॉनिक रूप से उपलब्ध करा दिया है और यह उल्लेखनीय है कि यह सूचना पहले से ही लोगों को प्राप्त थी, ठीक है। इस मॉडल का यह उद्देश्य है कि आम लोगों को सरकार की कार्यपालन के कार्यप्रणाली के संबंध में सूचना उपलब्ध कराई जाए। फिर दूसरा आता है क्रिटिकल सूचना मॉडल। इसके अंतर्गत सामान्य सूचनाओं के बजाय कुछ विशेष और महत्वपूर्ण सूचनाओं की जानकारी दी जाती है, जिसका उद्देश्य विशेष समुदाय विशेष सम, जिसका उद्देश्य समुदाय विशेष अथवा समूचे समाज को सूचना उपलब्ध कराना। फिर आता है प्रचार प्रसार मॉडल। इसके द्वारा आम लोगों की सहभागिता को शासन में बढ़ाया जा सकता है। कुछ लोगों को के अनुसार सरकार के निर्णय निर्माण में लोगों की सहभागिता के लिए किसी उत्प्रेरक के रूप में माना जाता है। उदाहरण की बात करेंगे तो समाज के वंचित लोगों के शोषण के संबंध में सूचना प्रकाशित करना। फिर आता है अंतःक्रिया मॉडल। यह मॉडल उपरोक्त तीन मॉडलों का सामूहिक रूप होता है, ठीक है। इसमें सूचना का संचार दोहरा यानी टू वे इंफॉर्मेशन होता है। इसमें इसके द्वारा आम लोग सरकार व उसके प्रतिनिधियों से सीधे जुड़ जाते हैं।
ई गवर्नेंस की चुनौतियाँ क्या क्या हैं? तो शहरों में ई गवर्नेंस का प्रभाव अधिक हुआ, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में ई गवर्नेंस का प्रभाव ज़्यादा नहीं देखा गया, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अभी अधिकतर इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुविधा उपलब्ध नहीं है, क्योंकि आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली नहीं होती, इंटरनेट आदि की क्या है सुविधाओं का अभाव होता है, इसीलिए जो है वहाँ पे इसका प्रभाव नहीं देखा गया। इसमें डेटा लीक और साइबर क्राइम का खतरा रहता है। ई गवर्नेंस हेतु उपयोग किए जाने वाले उपकरण काफ़ी महंगे होते हैं, जिससे प्रारंभ में अधिक सार्वजनिक धन व्यय करना पड़ता है। तो ये सभी चुनौतियाँ हैं। इसके बाद ई शासन यानी कि ई गवर्नेंस परियोजनाओं के अनुप्रयोग क्षेत्र कौन कौन से क्षेत्र में ई गवर्नेंस प्रयोग किया जा सकता है, तो उसमें आता है कृषि संबंधित क्षेत्र, पर्यावरण है, सार्वजनिक स्वास्थ्य है, वाणिज्यिक उद्योग है, मानव संसाधन विकास है, बुनियादी सार्वजनिक बुनियादी ढांचा है, न्यायिक व सार्वजनिक सुरक्षा है, सामाजिक कल्याण विकास है, आर्थिक शासन, ये सभी जो है ई गवर्नेंस इंडेक्स के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इसमें सारी चीज़ों में हम प्रयोग कर सकते हैं। तो ये सारी योजनाएं हैं जिसके तहत हम प्रयोग कर सकते हैं। ये इसको देख लेते हैं ई गवर्नेंस के लाभ क्या क्या हैं। तो बाह्य रूप से देखेंगे तो तीव्रता सेवा सुपुर्दगी है, अधिक प्रभावोत्पादकता है, सेवा प्रयोग की अधिक वर्धित नियमितता है, सेवा सुपुर्दगी में अभिनव परिवर्तन है, अधिक सहभागिता, अधिक नागरिक अभिकारता, नागरिक सहभागिता आदि होता है। आंतरिक रूप से देखें दोहराने से बचना, लेन देन की लागत कम होना, अफसरशाही की कार्यविधियों का सरलीकरण, अधिक क्षमता, अधिक समन्वय संप्रेषण, वर्धित पारदर्शिता, एजेंसियों के बीच सूचना की भागीदारी और सूचना प्रबंधन की सुरक्षा आदि सभी जो है ई गवर्नेंस के लाभ हैं। ई गवर्नेंस की बात करेंगे तो पंचायतों में क्या लाभ है, तो ई गवर्नेंस शासन में सुधार है जो सूचना संचार प्रौद्योगिकी के शासन संसाधन उपयोग द्वारा सक्षम है। ई गवर्नेंस सभी नागरिकों के लिए सूचना और उत्कृष्ट सेवाओं के बेहतर पहुंच बनाता है। यह सरकार में सरलता, दक्षता, जवाबदेही भी लाता है। ई गवर्नेंस नागरिकों और सरकार के लिए लाभप्रद है क्योंकि संचार प्रौद्योगिकी का तेजी से विकास हो रहा है और शासन में जो है इसे अपने अपनाने से सरकारी मशीनरी को नागरिकों के घर द्वार तक पहुंचाने में मदद मिलेगी। मूलभूत सरकारी सेवाएं कंप्यूटर तथा मोबाइल से माध्यम से मिलने लगेंगी, जिससे समय, धन और श्रम की बचत होगी तथा देश के विकास में योगदान मिलेगा। ठीक है, पंचायतों में ई गवर्नेंस के क्या लाभ हैं, तो अन्य लाभ की अगर हम बात करेंगे तो वही व्यवसाय नए अवसरों का सृजन हुआ है। ठीक है, लाखों कॉमन सर्विस सेंटर खुले हैं जिससे लाखों लोगों को रोजगार मिला है। कंप्यूटर आधारित इंटरनेट के माध्यम से ऑनलाइन काम होता है जिससे समय व धन दोनों की बचत होती है। इसके साथ ही कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन काम घर बैठे या कहीं से भी किया जा सकता है। ई गवर्नेंस के माध्यम से कार्य एवं सेवाओं की दक्षता एवं गुणवत्ता में सुधार होता है। सरकार को सभी प्रकार के आंकड़े आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। भ्रष्टाचार कम होता है, बिचौली दलाल के बीच में नहीं आ पाते। लाभुक के बैंक खाते में पेंशन की राशि, सरकारी आवास आदि सीधे आ जाती है। ई गवर्नेंस से सुशासन को बल मिलता है।
अब ई गवर्नेंस के प्रकार, तो एक प्रकार है जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, ठीक है। जी टू जी यानी कि सरकार से सरकार, जब सूचना एवं सेवाओं का आदान प्रदान सरकार के परिधि में होता है तो इसे जी टू जी इंटरेक्शन कहा जाता है, ठीक है। और ये विभिन्न सरकारी योजना संस्था, राष्ट्रीय, राज्य और स्थानीय सरकारी संस्थाओं के बीच इकाई और विभिन्न स्तरों के बीच कार्य करता है। फिर आता है जी टू सी गवर्नमेंट यानी कि government to citizen. G to C यानी सरकार से नागरिक, सरकार और आम जनमानस के बीच बातचीत को जी टू सी कहते हैं। यह एक प्रक्रिया सरकार और नागरिकों के बीच स्थापित की गई है जिसे जिससे नागरिक विभिन्न प्रकार की सार्वजनिक सेवाओं तक पहुंच सकते हैं। अब आता है एक अगली जी टू बी गवर्नमेंट यानी जी टू बी मतलब government to business. G to B यानी कि सरकार से व्यवसाय। इसमें ई गवर्नेंस बिजनेस क्लास को सरकार के साथ सहज तरीके से बातचीत करने में मदद करता है और इसका उद्देश्य क्या है तो व्यापार के माहौल में और सरकार के साथ बातचीत करते समय पारदर्शिता स्थापित करना। फिर आता है जी टू ई गवर्नमेंट यानी कि government to employees. G to E यानी कि सरकार से कर्मचारी। किसी भी देश की सरकार सबसे बड़ी नियोक्ता है और इसलिए वो नियमित आधार पर कर्मचारियों के साथ काम करती है। यह सरकार और कर्मचारियों के बीच कुशलता और तेजी से संपर्क बनाने में मदद करता है, ठीक है। ई गवर्नेंस पर पच्चीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था 2022 में, ठीक है, नवंबर 2022 में। कहाँ पर हुआ था तो जम्मू कश्मीर के कटरा में हुआ था। किसके द्वारा कराया गया था तो प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग तथा इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय जम्मू कश्मीर राज्य सरकार के सहयोग से हुआ था। विषय क्या था तो नागरिकों, उद्योग और सरकार को समीप लाना इसका मेन उद्देश्य रहा था। अब आते हैं ग्राम पंचायतों में ई गवर्नेंस के पोर्टल द्वारा दी जाने वाली ऑनलाइन सेवाएं कौन कौन सी हैं तो उसमें पहला आता है ई नागरिक सेवाएं। ई नागरिक सेवाएं की बात करेंगे तो उसमें निम्नलिखित उपलब्ध सेवाएं हैं। आधार कार्ड बनवाने हो तो आवेदन तथा उसमें बदलाव करना हो, ऑनलाइन पासपोर्ट के लिए आवेदन, ऑनलाइन पैन कार्ड के लिए आवेदन, ऑनलाइन आयकर रिटर्न फाइल करना हो, मतदाता सूची में अपना नाम जुड़वाना हो तथा मतदाता सूची में नाम खोजना हो, मनरेगा के अंतर्गत आवेदन आदि आते हैं। ई शैक्षिक सेवाएं, ई शैक्षिक सेवाएं में छात्र किसी भी परीक्षा है तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अपनी छात्रवृत्ति के लिए भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। छात्र अपनी उच्च शिक्षा के लिए ऑनलाइन ऋण भी प्राप्त कर सकते हैं। ई परिवहन सेवाओं में online rail ticket book, book, booking, online bus ticket booking, rail S M S सेवा, रेल भाड़ा आरक्षण सुविधा, पी एन आर स्थिति आदि की जांच होती है, ठीक है। कृषि क्षेत्र में ई गवर्नेंस सेवाओं की बात करें तो किसान अपना मुआवजा सीधे बैंक अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो बाजार या मंडी में विभिन्न फसलों से संबंधित बाजार भाव का पता कर सकते हैं। मोबाइल ऐप और ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किए हैं जिनके माध्यम से किसान मौसम के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दसवां फिर आता है ई चौपाल। ई चौपाल शब्द की अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो जुड़े चौपाल शब्द से निकली है, ठीक है। ई शब्द, ई चौपाल जो निकला हुआ है चौपाल शब्द, ये चौपाल शब्द से ही निकली है, जिसका अर्थ होता है गांव के खुले क्षेत्र में बैठक। भारत एक ऐसा देश है जहां जहाँ जिस, जहाँ भारत एक ऐसा देश है जिसका अधिकांश क्षेत्र ग्रामीण है, ठीक है। किसान फसलों के उत्पादक हैं और नागरिक स्थानीय अथवा संगठन व्यक्तियों के समूहों के उपभोक्ता हैं, लेकिन बीच में एक मध्यवर्ती स्तर है जिन्हें थोक व्यापारी या खुदरा विक्रेता के रूप में जाना जाता है। मध्यवर्ती स्तर पर व्यक्ति अपना लाभ निर्धारित करता है जो किसानों और उनकी उत्पादन लागत को प्रभावित करता है। इस पर काबू पाने के लिए international business development Indian tobacco company द्वारा ई चौपाल आरंभ किया गया। इस पहल ने किसानों को मध्यवर्ती संस्थानों, संस्थाओं की भागीदारी के बिना अपने उत्पादों को सीधे उपभोक्ताओं को बेचने में सहायता की और इससे अंततः किसानों को प्रभावित हुए बिना अपना सही लाभ कमाने में सहायता मिली। फिर आता है e Gram Swaraj portal. E Gram Swaraj portal के अंतर्गत पंचायतों में डिजिटलीकरण को मजबूत करने की दृष्टि से विकसित किया गया है। यह पंचायती राज के लिए एक सरलीकृत कार्य आधारित लेखा अनुप्रयोग है। यह e panchayat mission mode project के तहत पंचायत इंटरप्राइज सूट के हिस्से के रूप में विकसित अनुप्रयोगों में से एक है। पोर्टल की मुख्य विशेषताएं हैं। पोर्टल की मुख्य विशेषताओं में आता है पंचायत प्रोफाइल, यानी कि इसमें चुनाव विवरण हुआ, निर्वाचित सदस्यों आदि के साथ पंचायत प्रोफाइल को बनाए रखता है। नियोजन की बात करेंगे तो गतिविधि अथवा कार्यों की योजना बनाने और योजना निर्माण को सुगम बनाता है। प्रगति रिपोर्टिंग तो अनुमोदित अनुमोदित गतिविधियों की भौतिक और वित्तीय प्रगति को रिकॉर्ड करता है। लेखांकन की बात करेंगे तो कोष यानी पी एफ एम एस एकीकरण के साथ कार्य आधारित लेखांकन और निधि व्यय की निगरानी की सुविधा प्रदान करता है। संपत्ति निर्देशिका की बात करें तो सभी अचल और चल संपत्तियों को संग्रहित करता है। इसके अलावा वेब आधारित ट्वेंटी फोर सेवन उपलब्ध है, ठीक है। ई पंचायत क्या है? ई पंचायत 2006 में राष्ट्रीय ई अवतार योजना के तहत जो है सरकार ने भारत में ग्राम परियोजनाओं में सुधार के लिए कार्यशाला में भर्ती की योजना बनाई। 2018 में इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए मिशन मोड प्रोजेक्ट के एक घटक के रूप में पंचायती राज मंत्रालय द्वारा ई पंचायत मिशन की शुरुआत किया गया था, ठीक है। अब ई पंचायत मिशन का उद्देश्य क्या है? तो सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के व्यापक उपयोग के माध्यम से जन भागीदारी को अंतिम कार्य करने में जो है सक्षम बनाना इसका मेन उद्देश्य है। E panchayat mission mode project का उद्देश्य क्या है? तो इस ई पंचायत कार्यक्रम का उद्देश्य ग्रामीण भारत की ऑफलाइन जानकारी को अद्यतन जानकारी से लॉन्च करना है और इस प्रकार ग्रामों को जो है कंप्यूटरीकृत करने में सक्षम बनाना ई पंचायत का उद्देश्य है। इसके तहत सहायिका का आंतरिक कार्य प्रवाह, व्यवसाय एवं शौचालन करना, सरकारी एजेंसियों की पोस्ट में सुधार करना, पंचायत और क्षमता का निर्माण आदि करना e panchayat mission mode project का उद्देश्य है, ठीक है। ई पंचायत मिशन के लाभ क्या हैं? तो ऐसे राज्य जहां gram panchayat gram panchayat की सूची, ऐसे राज्य जहां पंचायत gram panchayat की सूची पूरी तरह से लागू है, gram panchayat के बारे में सभी डेटा और जानकारी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से प्राप्त की जा सकती है। आंध्र प्रदेश और गोवा जैसे राज्यों में जहां ई पंचायत कार्यक्रम कुछ हद तक लागू हो चुका है, नागरिक कुछ सुविधाओं का लाभ ऑनलाइन उठा सकते हैं, जिनमें इनमें जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करना, संपत्ति कर हुआ, पेंशन लाभ हुआ, रियायती लाभ है, ई स्वास्थ्य देखभाल, ई लर्निंग, ई कृषि विस्तार आदि जो है शामिल है, ठीक है। तो ये सभी लाभ हैं पंचायत मिशन के।
अभी पंचायत स्थापित करने में अग्रणी राज्य कौन कौन सा है? तो गुजरात है, पश्चिम बंगाल है, कर्नाटक है, केरल है, आंध्र प्रदेश है, मध्य प्रदेश है और गोवा के आदि सहित अन्य राज्यों ने जो है ई पंचायत पर ई पहल किया है, ठीक है। इसके बाद अब आता है परिवार रजिस्टर एवं जन्म मृत्यु पंजीकरण, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, सिलेबस के अनुसार सिलेबस में दिया गया है। तो उत्तर प्रदेश परिवार रजिस्टर नकल 2023 की अगर हम बात करते हैं तो देखिए परिवार रजिस्टर व कुटुंब रजिस्टर वो दस्तावेज होता है जिसमें परिवार के सभी सदस्यों के नाम लिखे रहते हैं। परिवार में जब भी किसी का जन्म होता है या मृत्यु होती है तो इसकी जानकारी परिवार रजिस्टर में अपडेट कर दी जाती है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य की विभिन्न सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए आपको परिवार रजिस्टर नकल की आवश्यकता पड़ सकती है। इसके द्वारा किसी भी परिवार के सदस्यों की पहचान का सत्यापन किया जाता है, ठीक है। परिवार रजिस्टर के लाभ क्या क्या हैं? तो परिवार रजिस्टर का उपयोग बहुत तरह के प्रमाण पत्र बनवाने में होता है। उत्तर प्रदेश के छात्रों के लिए कॉलेज स्कूलों में छात्रवृत्ति लेने के लिए परिवार रजिस्टर आवश्यक है। उत्तर प्रदेश की सभी सरकारी योजनाओं, नौकरियों के लिए राज्य के नागरिकों के लिए परिवार रजिस्टर आवश्यक है। आय प्रमाण पत्र बनवाने, पेंशन का लाभ लेने के लिए परिवार रजिस्टर अति आवश्यक है। उत्तर प्रदेश के सभी नागरिक परिवार रजिस्टर के माध्यम से किसी भी प्रकार के सरकारी कागजात बनवा सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मूल निवासी ही उत्तर प्रदेश परिवार रजिस्टर से मिलने वाली सुविधाओं का लाभ भी ले सकते हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश परिवार रजिस्टर के उपयोग क्या है? तो उत्तर प्रदेश परिवार रजिस्टर का उपयोग राज्य सरकार द्वारा दी जाने वाली कहीं सेवाओं व योजनाओं, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की आय निर्धारित करने में, ऑनलाइन बैठे परिवार रजिस्टर की कॉपी प्राप्त करने में, बैंक से मृतक का पैसा निकलने अथवा आदि के लिए इसकी आवश्यकता पड़ती है। आवश्यक दस्तावेज एवं पात्रता की बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी ही उत्तर प्रदेश परिवार रजिस्टर के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। आवेदन करने के लिए नीचे बताए गए सभी दस्तावेज होना आवश्यक है। पहला आधार कार्ड होना चाहिए, मूल निवासी प्रमाण पत्र, राशन कार्ड होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो और मोबाइल नंबर होना चाहिए। अब फिर इसके बाद देखते हैं जन्म मृत्यु पंजीकरण। तो जन्म मृत्यु पंजीकरण की प्रचलित प्रणाली में रजिस्ट्रार स्तर पर बहुत अधिक कागजी कार्रवाई करनी होती है, होती थी, सॉरी होती थी, जिससे रजिस्ट्रार द्वारा सांख्यिकीय प्रतिवेदन भेजने का कार्य प्रभावित होता था। इसके उपाय हेतु भारत सरकार द्वारा आदर्श जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण प्रणाली विकसित की गई, जिसके आधार पर उत्तर प्रदेश में नई नियमावली 2002 तैयार की गई है, जो राजकीय राजपत्र में प्रकाशन की तिथि 22 मार्च 2003 से प्रभावी है। इसकी भूमिका क्या होती है? तो जन्म मृत्यु पंजीकरण, जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के प्रवृत्त होने के पश्चात देश में जन्म मृत्यु तथा मृत जन्म का रजिस्ट्रीकरण अनिवार्य हो गया है। अधिनियम के अंतर्गत केंद्र तथा राज्य सरकार पर विभिन्न पदाधिकारियों का प्राविधान किया गया है। भारत के महारजिस्ट्रार की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा इस अधिनियम के अंतर्गत किया जाता है तथा राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों में जन्म और मृत्युओं के रजिस्ट्रीकरण और अधिनियम की कार्यविधि से संबंधित सभी मामलों में निर्देशन एवं मार्गदर्शन करने वाले केंद्रीय पदाधिकारी हैं। उन्हें विभिन्न राज्यों में अधिनियम की कार्यविधि के संबंध में केंद्रीय सरकार को एक वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है। उपरोक्त अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य में जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण नियमावली उन्नीस सौ छिहत्तर के स्थान पर संशोधित उत्तर प्रदेश जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण नियमावली 2002 निर्मित की गई है, जो कि शासकीय राजपत्र के प्रकाशन के दिनांक 22 मार्च 2003 से पूरे उत्तर प्रदेश में लागू है।
जन्म मृत्यु जन्म मृत्यु के संशोधित प्रणाली में रजिस्ट्रार स्तर पर प्रयुक्त किए जाने वाले विभिन्न प्रपत्र निम्न है, ठीक है, इसको याद रखना है प्रपत्र, क्योंकि प्रपत्र से क्वेश्चन बन सकता है। जैसे कि प्रपत्र संख्या एक में क्या है तो जन्म सूचना पत्र आता है, प्रपत्र संख्या दो में क्या है तो मृत्यु सूचना पत्र आती है, प्रपत्र संख्या तीन में है मृत्यु जन्म सूचना पत्र, प्रपत्र संख्या चार व चार का में मृत्यु की चिकित्सीय प्रमाण प्रपत्र, प्रपत्र संख्या पाँच में है जन्म मृत्यु प्रपत्र, सॉरी जन्म प्रमाण पत्र, छः में आता है मृत्यु प्रमाण पत्र, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखना, इससे क्वेश्चन बन सकता है। सात में आता है जन्म रजिस्टर, आठ में आता है मृत्यु रजिस्टर, नौ में आता है मृत्यु जन्म रजिस्टर, ठीक है, ये तीन याद रखिएगा। इसके बाद दस में आता है अनुपलब्धता प्रमाण पत्र, ग्यारह में हो जाएगा जन्म की मासिक रिपोर्ट का सारांश, बारह में हो जाएगा मृत्यु की मासिक रिपोर्ट का सारांश और तेरह में हो जाएगा मृत्यु जन्म की मासिक रिपोर्ट का सारांश। तो इस तरीके से ये तीन इकट्ठे याद रखना, ये तीन इकट्ठे याद रखना, तो इस तरीके से याद रखना। इसके बाद प्रपत्र संख्या एक, दो व तीन के विधिक भाग रजिस्ट्रीकरण के पश्चात क्रमशः प्रपत्र संख्या सात, आठ, नौ कहलाएंगे व तथा वार्षिक जल्द जिल्दसाजी के बाद क्रमशः जन्म जन्म मृत्यु व जन्म मृत जन्म रजिस्टर होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक एक करके सीरियल वाइज बनता है। अब आता है जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण प्रणाली एवं उसकी उपयोगिता क्या है। तो जन्म मृत्यु कर के अभिलेख से व्यक्ति विशेष की पहचान, नाम, पारिवारिक संबंध, जन्म का स्थान आदि की जो सूचना प्राप्त होती है वही राष्ट्रीयता, वो राष्ट्रीयता निर्धारित करने का मुख्य आधार होता है। जन्म प्रमाण पत्र की स्कूल में प्रवेश हेतु आयु को प्रमाणित करने, आयु को प्रमाणित करने के साथ ही रोजगार प्राप्त करने की ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने, कानूनी संविदा कहने करने, विवाह आदि के लिए सामान्यतः आवश्यकता होती है। मृत्यु प्रमाण पत्र उत्तराधिकार सिद्ध करने, संपत्ति, बीमा तथा सामाजिक सुरक्षा के लाभों पर दावे साबित करने में सामान्यतः आवश्यक होते हैं। प्रशासनिक परियोजनाओं में अगर हम देखेंगे तो जन स्वास्थ्य के कार्यक्रम हुआ, माता व शिशु के प्रसव के बाद देखभाल करने तथा टीके एवं प्रतिरक्षण के टीके लगाने आदि के कार्यक्रमों के लिए जन्म के रिकॉर्ड के आधार हैं। मृत्यु के रिकॉर्ड संक्रामक तथा महामारी रोगों की व्यापकता और इन्हें रोकने के लिए तत्काल उठाए जाने वाले कदमों के संकेतकों के रूप में उपयोगी हैं। इसके साथ ही फिर अगला आता है जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर एवं राज्य नियम क्या क्या है। तो भारत में जन्म मृत्यु का रजिस्ट्रीकरण जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के प्राविधानों के अंतर्गत किया जाता है। इस अधिनियम ने लागू होने के दिनांक से संपूर्ण भारत में रजिस्ट्रीकरण प्रणाली के एक रूपता स्थापित करते हुए जन्म मृत्यु की सूचना और रजिस्ट्रीकरण अनिवार्य कर दिया। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम के क्रियान्वयन हेतु उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण नियमावली उन्नीस सौ छिहत्तर बनाई गई थी, जो आठ एक उन्नीस सौ सतहत्तर से संपूर्ण देश में लागू है। इस नियमावली के साथ संलग्न प्रपत्रों पर जन्म मृत्यु और मृत जन्म की घटनाओं की रजिस्ट्रीकरण किया जाता था। इसके नियम के विलंबित रजिस्ट्रीकरण की प्रक्रिया, बच्चे के नामांकन प्रमाण पत्रों को निर्गत करना और मृत्यु के कारणों के चिकित्सीय प्रमाणीकरण, प्रविष्टि को ठीक या रद्द करना, अपराधों के प्रशमन की शक्ति तथा अभिलेखों की सुरक्षा एवं रखरखाव, सूचनाओं का संग्रहण, संकलन, ऑपरेशन आदि जो है प्रावधानिक था।
ठीक है, तो इस तरीके से हुआ। इसके बाद फिर इसमें बना उन्नीस सौ निन्यानवे मृत्यु रजिस्ट्रीकरण मॉडल नियमावली उन्नीस सौ निन्यानवे को राज्य की आवश्यकताओं के अनुरूप सूक्ष्म परिवर्तन सहित उत्तर प्रदेश जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण नियमावली 2002 निर्मित किया गया है। इसको प्रकाशन की तिथि याद रखिएगा 22 मार्च 2003 से संपूर्ण उत्तर प्रदेश में प्रभावी है। उत्तर प्रदेश में रजिस्ट्रीकरण संगठन की बात करेंगे तो संगठन का स्वरूप निम्न है। राज्य स्तर पर मुख्य रजिस्ट्रार जन्म मृत्यु उत्तर प्रदेश, महानिदेशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य उत्तर प्रदेश आता है। फिर इसके बाद अपर मुख्य रजिस्ट्रार आता है, इनके अंतर्गत अपर निदेशक होते हैं चिकित्सा स्वास्थ्य उत्तर प्रदेश और उप निदेशक पंचायती राज उत्तर प्रदेश। फिर आते हैं उप मुख्य रजिस्ट्रार, सहायक निदेशक संख्या अधिकारी चिकित्सा एवं स्वास्थ्य उत्तर प्रदेश। फिर इसके बाद मंडल स्तर पर अपर मुख्य रजिस्ट्रार नियुक्त होते हैं। ठीक है, जिला स्तर पर जिला रजिस्ट्रार नियुक्त होते हैं जो मुख्य जिला चिकित्सा अधिकारी होते हैं। ठीक है, और अपर जिला रजिस्ट्रार नियुक्त होते हैं जो उप मुख्य चिकित्सा अधिकारी नगरीय क्षेत्र और जिला पंचायत राज अधिकारी होते हैं ग्रामीण क्षेत्र। फिर अन्य स्तर में रजिस्ट्रार आते हैं जो कि नगर स्वास्थ्य अधिकारी, नगर निगम, नगर पालिका परिषद के होते हैं। उसके बाद gram panchayat adhikari, gram panchayat विकास अधिकारी आते हैं ग्राम पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत। अब रजिस्ट्रीकरण की प्रक्रियाएं क्या क्या हैं, तो जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के प्रावधान के अनुसार संपूर्ण देश में स्थानीय रजिस्ट्रार अपने द्वारा रजिस्ट्रार द्वारा अपने क्षेत्राधिकार के भीतर घटित जन्म और मृत्यु की समस्त घटनाओं का रजिस्ट्रीकरण किया जाना है। बच्चे के नाम का रजिस्ट्रीकरण होता है, ठीक है, और ये नियम संख्या दस के प्रावधान के अनुसार रजिस्ट्रार नाम के बिना रजिस्ट्रीकृत किए गए जन्म के बच्चे के नाम की प्रविष्टि उसके माता पिता संरक्षक की लिखित अथवा मौखिक सूचना के आधार पर रजिस्ट्रीकरण तिथि से एक वर्ष के भीतर करेगा। इसके बाद आता है इसमें भारत से बाहर भारतीय नागरिकों का जन्म और मृत्यु का रजिस्ट्रीकरण, ठीक है, तो विदेश में रहने वाले भारतीय नागरिकों से संबंधित जन्म और मृत्यु की घटनाओं का रजिस्ट्रीकरण नागरिकता अधिनियम 1955 तत्संबंधी नागरिकता नियम 1956 में निर्धारित व्यवस्था के अनुसार भारतीय काउंसिल के द्वारा किया जाता है तथा जन्म और मृत्यु का प्रमाण पत्र निर्गत किया जाता है। जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर की धारा 20 के दो के अनुसार ऐसे भारतीय दंपति जो भारत में बसने की दृष्टि से वापस आते हैं तो वह अपने बालक बालिका के के भारत पहुंचने की तारीख से 60 दिन के भीतर किसी भी समय बालक बालिका के जन्म का रजिस्ट्रीकरण जहां वह सामान्यतः रहते हैं उस क्षेत्र के स्थानीय रजिस्टर कराएंगे। फिर आता है गम गुमशुदा व्यक्ति की मृत्यु का रजिस्ट्रीकरण। तो गुमशुदा जो होता है मृत्यु के रजिस्ट्रीकरण हेतु मृत्यु के दिनांक व स्थान की सूचना आवश्यक है, परंतु गुमशुदा व्यक्ति के संबंध में मृत्यु की सही तिथि का स्थान और निर्धारण नहीं हो पाता। साधारणतः सात वर्ष तक जिस व्यक्ति का नाम जिस व्यक्ति को सुना व देखा न गया हो उसे मृत्यु उसे मृत्यु माना जाता है तथा उसे मृत्यु माना जाता है तथा इस संबंध में जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में कुछ भी नहीं कहा गया है। अतः इस प्रयोजन के लिए इस प्रयोजन के लिए न्यायालय में दायर वाद में लिखित अथवा मौखिक साक्ष्यों के आधार पर न्यायालय द्वारा निर्धारित अथवा स्थान निर्भर किया जाता है।
फिर आता है गोद गोद लिए गए बच्चों का जो है, गोद लिए गए बच्चों का रजिस्ट्रीकरण करना। तो गोद लिए गए बच्चों का रजिस्ट्रीकरण करने के लिए बच्चे जाने स्थिति में संबंध मजिस्ट्रेट द्वारा पारित आदेश के अनुसार बच्चे के माता पिता का नाम रजिस्टर, रजिस्ट्रार मूल अभिलेख में संशोधित करते हुए जन्म प्रमाण पत्र जारी करता है। फिर आता है अपराध दंड और अभियोजन। किसी भी व्यक्ति को पचास रुपये से अनधिक जुर्माने से दंडित किया जा सकता है यदि वह धारा यदि वो धारा आठ व नौ के अंतर्गत अपेक्षित जानकारी नहीं दिखाता अथवा दिलवाता है इस तरीके से जिसे वो जानता है अथवा विश्वास करता है कि वह विशेषताएं जिन्हें जानना अथवा रजिस्ट्रीकृत किया जाना अपेक्षित है, मिथ्या है अथवा ख धारा सेकंड फर्स्ट के द्वारा अपेक्षित रूप से रजिस्टर में अपना नाम, वर्णन और निवास स्थान लिखने या अंगूठा लगाने से इनकार करता है। इसके बाद कोई भी रजिस्ट्रार अथवा उप रजिस्ट्रार जो अपनी अधिकारिता में होने वाले किसी जन्म या मृत्यु के रजिस्ट्रीकरण में या धारा उन्नीस की उपधारा द्वारा अपेक्षित विवरण या भेजने में उपेक्षा करेगा अथवा उससे इनकार करेगा तो पचास रुपये तक के जुर्माने का दंडनीय होगा। कोई भी चिकित्सा व्यवसायी जो धारा एक दस तीन के अधीन मृत्यु के कारण प्रमाण पत्र देने में उपेक्षा अथवा इससे इनकार करता है, वो पचास रुपये तक के जुर्माने का दंडित होगा। भारत का महारजिस्ट्रार तो केंद्र सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा किसी व्यक्ति को भारत के महारजिस्ट्रार के रूप में नियुक्ति कर सकेगी। ठीक है, केंद्रीय सरकार ऐसे किसी भी अन्य अधिकारी जैसे पदनामों जैसे वो ठीक समझे महारजिस्ट्रार के इस अधिनियम के अधीन ऐसे कृत्यों के जिनका निर्वहन करने के लिए वह उन्हें समय समय पर प्राधिकृत करे, महारजिस्ट्रार के अधीक्षण निर्देशन के अधीन निर्वहन करने के प्रयोजन के लिए नियुक्ति कर सकेगी। महारजिस्ट्रार उन राज्य क्षेत्रों में जिन पर इस अधिनियम का विस्तार है, जन्म मृत्यु के रजिस्ट्रीकरण के विषय में मुख्य रजिस्ट्रारों के क्रियाकलाप के समन्वय और एकीकरण के लिए कदम उठाएगा और उक्त राज्य क्षेत्रों में इस अधिनियम के कार्यान्वयन विषय वार्षिक रिपोर्ट केंद्रीय सरकार को प्रस्तुत करेगा। फिर होते हैं मुख्य रजिस्ट्रार, इसको राज्य सरकार नियुक्त करती है, ठीक है, मुख्य रजिस्ट्रार को। तो ये जान लीजिए मुख्य रजिस्ट्रार। फिर जिला रजिस्ट्रार आते हैं जिसको राजस्व जिले के लिए जिला रजिस्ट्रार नियुक्त होते हैं। फिर रजिस्ट्रार होते हैं जो कि राज्य सरकार, नगरपालिका, पंचायत, अन्य स्थानीय प्राधिकारी अधिकारिता के भीतर क्षेत्र समाविष्ट करने वाले प्रत्येक स्थानीय क्षेत्र के किसी अन्य क्षेत्र के लिए या उनमें दो या अधिक समूह के लिए जो है एक रजिस्ट्रार नियुक्त करती है, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखेंगे तो उत्तर प्रदेश जन्म मृत्युकरण रजिस्टर नियमावली 2002 की बात करेंगे तो इसका संक्षिप्त नाम है। यह नियमावली उत्तर प्रदेश जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण नियमावली 2002 कही जाएगी। यह सरकारी गजट में अधिसूचित होने के दिनांक से प्रवृत्त होगी। परिभाषाओं की बात करेंगे तो इस नियमावली में जब तक इस संदर्भ में अन्यथा अपेक्षित न हो, अधिनियम का तात्पर्य जन्म और मृत्युकरण जन्म मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर होता है, ठीक है। प्रारूप का तात्पर्य इस नियमावली के संलग्न प्रारूप से है। धारा का तात्पर्य अधिनियम की किसी धारा से होता है। गर्भावधि की समय की बात करेंगे तो धारा दो की उपधारा के एक के खंड छः के प्रयोजन के लिए गर्भावधि अट्ठाईस सप्ताह होगी।
धारा चार चार के अधीन रिपोर्ट प्रस्तुत करना, तो धारा चार की उपधारा चार के अधीन रिपोर्ट इस नियमावली से संलग्न विविध प्रारूप में तैयार की जाएगी और धारा उन्नीस की उपधारा दो में निर्दिष्ट सांख्यिकीय रिपोर्ट के साथ प्रत्येक वर्ष के लिए जो इस वर्ष के पश्चात आए जिससे रिपोर्ट संबंधित है मुख्य रजिस्ट्रार द्वारा राज्य सरकार को प्रस्तुत किया जाएगा। जन्म और मृत्यु की सूचना देने के लिए प्रारूप आदि, तो क्रमशः जन्म और मृत्यु और मृत्यु जन्म के रजिस्ट्रीकरण के लिए यथास्थिति धारा आठ और धारा नौ के अधीन रजिस्ट्रार को दी जाने के लिए अपेक्षित सूचना प्रारूप संख्या एक, दो व तीन में होगी। यदि सूचना मौखिक रूप से दी जाती है तो रजिस्ट्रार द्वारा उसे समुचित प्रारूप में दर्ज किया जाएगा और सूचनादाता के हस्ताक्षर या उसके अंगूठे का निशान प्राप्त किया जाएगा। वाहन में जन्म अथवा मृत्यु, तो किसी सचल वाहन में जन्म अथवा मृत्यु होने के संबंध में वाहन का भार साधक व्यक्ति के विराम से प्रथम स्थान पर धारा आठ की उपधारा एक के अधीन सूचना देगा या दिलवाएगा। ऐसी मृत्यु की दशा में जो धारा आठ की उपधारा एक के खंड का से अंगा तक के अंतर्गत नहीं आती जिसमें मृत्यु की समीक्षा की जाए, वो अधिकारी जो मृत्यु की समीक्षा करता है धारा आठ की उपधारा एक के अधीन सूचना देगा या दिलवाएगा। ठीक है, तो ये था ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा, डिस्कस किया। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, चौथा चैप्टर समाप्त होता है और इस वीडियो में और इस बुक का हम अगला चैप्टर पांचवा लेकर आएंगे जल्द ही। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।